हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है पीडब्ल्यू पे। मैं आपका टीचर, आपका दोस्त, आपके फिजिक्स का, आपके नीट का हमसफर जगजोत सर आप लोगों के सामने फिर से हाजिर हूँ। यहाँ पे लेक्चर नंबर फाइव यकीन 5.0 पे लेके, जहाँ हम लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी पे धमाकेदार क्वेश्चंस कर रहे थे, एक के बाद एक सवाल सॉल्व कर रहे थे। सो स्टूडेंट, अब हमने काफी सर्किट्स की प्रॉब्लम सॉल्व की हैं, अभी भी ये समाप्त नहीं हुआ, यानी कि इसकी भी कोई एंड नहीं है, कोई सीमा नहीं है। सर्किट से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस आप करो कम है, बहुत क्वेश्चंस बन सकते हैं, डिफरेंट कैटेगरीज के बन सकते हैं। कुछ कैटेगरीज के क्वेश्चन लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए थे, कुछ आज डिस्कस करूँगा। इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोगों को प्रैक्टिस करते रहना है, हम लोगों को प्रैक्टिस करते रहने से ही हमें सर्किट समझ में आने लगेंगे। और ये याद रखना, बहुत सारी कैटेगरीज ऑफ क्वेश्चंस होती हैं, तो हमें ये ध्यान रखना है कि हमें जब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं सर्किट्स के, तो हमें जस्ट एनालाइज करना पड़ेगा कि यहाँ कौन सा ट्रिक, कौन सी टेक्निक लग सकती है। वैसे इतने मुश्किल नहीं होते ये प्रॉब्लम्स अगर आप तरीके से प्रैक्टिस करते जाएँगे। सो कोशिश करो जितने क्वेश्चंस मैं करा रहा हूँ, मैं कोशिश कर रहा हूँ मैक्सिमम चीज़ें यही क्लास में कवर करा दूँ, आप लोगों को ज़्यादा टेंशन ना हो, आपके सामने कोई सर्किट प्रॉब्लम आए आप ज़्यादा उसमें घबराओ ना। कॉम्प्लेक्स सर्किट्स मैं ऑलरेडी यहाँ डिस्कस कर रहा हूँ जितने हमारे नीट लेवल तक के हैं। अब कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो सर्किट में इतने कॉम्प्लेक्स सर्किट आते हैं कि वहाँ जेईई मेन, जेईई एडवांस तक के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो हमें इतने डेप्थ में नहीं जाना, हमें जेईई मेंस, जेईई एडवांस तक के क्वेश्चंस नहीं करने। हाँ, मेंस के थोड़े बहुत कर सकते हैं, बट एडवांस लेवल तक के नहीं करने हैं। हमें मेडिकल एग्जाम के हिसाब से तैयारी करनी है। लिमिटेड टाइम है हमारे पास, उस लिमिटेड टाइम में हमें अच्छे तरीके से एफर्ट्स देने हैं और जितने क्वेश्चंस मैं क्लास में करा रहा हूँ आप इनको अच्छे से कर जाएँगे तो आराम से एग्जाम में आपका क्वेश्चन बन जाएगा। सो don't worry, आप लोग जस्ट मेहनत करते रहो, रेगुलर सेशंस देखते रहो और क्लास में जो भी क्वेश्चंस कराए जा रहे हैं, सर्किट सॉल्व कराए जा रहे हैं, उनको अच्छे से देखो, ठीक है। प्लस जो आपको टेस्ट में मिलते हैं क्वेश्चंस उनको अच्छे से रिवाइज करो। टेस्ट अटेम्प्ट करने के बाद एक बार उसका एनालिसिस ज़रूरी है। आप जितने मर्जी स्कोर करो, चाहे अच्छा स्कोर आ रहा है, बुरा स्कोर आ रहा है, कुछ भी हो, आप उसका एनालिसिस ज़रूर करो। आप फाइनल आंसर की ज़रूर देखो, फाइनल सॉल्यूशंस को ज़रूर रिकमेंड करता हूं मैं कि देखना चाहिए, राइट। क्योंकि एक बार टेस्ट देने के बाद वही चीज़ समाप्त नहीं हो जाती। आपको लगता है टेस्ट दिया काम खत्म, नहीं, टेस्ट देने के बाद उसका एनालिसिस ज़रूरी है, उसके जो क्वेश्चंस हमसे गलत हुए हैं वो देखने ज़रूरी है। और कई बार हो सकता है हमारा क्वेश्चन सही भी हो पर मेथड गलत होता है, पर आंसर आ जाता है तुक्के से आ जाता है ना कई बार। पर हमें ये भी देखना है कि उसका सही मेथड क्या है, या फिर अगर आपके सॉल्यूशन ठीक भी हैं तो एक बार कोई छोटा सॉल्यूशन अवेलेबल हो तो उसको ज़रा चेक ज़रूर करना चाहिए कि इसको भी इस तरीके से कर सकते थे, ठीक है। सो ये सब चीज़ें, ये सब चीज़ें हमें रेगुलर बेसिस पे करनी है, हर सब्जेक्ट के लिए करनी है, बट खासकर फिजिक्स के लिए ज़रूर करनी है, क्योंकि फिजिक्स थोड़ा सा हम लोगों के लिए हेक्टिक रहता है, ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग टॉपिक है, क्योंकि यहाँ क्वेश्चंस करने में टाइम लगता है। बायो में तो आपको पता है आता है नहीं आता, आपको पता है उसका आंसर जल्दी आप कर ही दोगे, बट फिजिक्स में थोड़े से कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस को कुछ ऐसी बन जाती है या फिर कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस बन जाते हैं जो टाइम ले लेते हैं।
सो ध्यान से सारे क्वेश्चंस को पढ़ेंगे एग्जाम्स में भी और सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन। आज के इस सेशन में जो चर्चा की जाएगी, सर्किट प्रॉब्लम्स को लिया जाएगा, व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में डिस्कशन किया जाएगा। मेजरली इसमें बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में ही आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है। Then we discuss about metre bridge, metre bridge के बारे में चर्चा होगी कि मीटर ब्रिज क्या होता है, और वोल्ट मीटर, एम मीटर के बारे में डिस्कशन करेंगे, उनके कुछ सर्किट्स देखेंगे, and then we will move to power. Okay, so ये सब आज के सेशन में हम लोगों को करना है। सबसे पहले शुरू करते हैं एक क्वेश्चन से। Find the equivalent resistance between A and B. A और बी के बीच में आपको यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमें पॉइंट दिया गया है ए, यहाँ पे हमें पॉइंट दिया गया है बी। तो अगर हमें ए और बी के बीच में रिजल्टेंट निकालना है तो हमें क्या करना चाहिए? ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाएगा तो हम लोगों को क्या मेथड यूज करना चाहिए, किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए। तो सबसे पहले एक चीज याद रखना, जो भी हमारा रिजल्टेंट है ए और बी, है ना, यहाँ पे ए और बी के बीच में बनना चाहिए। यानी कि इस सर्किट को सॉल्व करने का सबसे बढ़िया तरीका है आप ए को इधर रख लें और बी को इधर रख लें और सर्किट को थोड़ा सा रीड्रॉ करें। ठीक है, ये मेरा ए पॉइंट है, ये मेरा बी पॉइंट है, हमने सर्किट को थोड़ा सा इस तरीके से बना दिया और फिर यहाँ पे कोई पॉइंट कंसीडर कर सकते हैं आप सी, और आप देख सकते हो ये पॉइंट अगर आपने सी लिया है, ठीक है ना, हम एक बार ए बी को भी पहले दिखा देते हैं। यहाँ पे जो मेरा ए पॉइंट था ये था, अगर हम इसको इस तरीके से थोड़ा सा कलर कर दें ताकि देखने में आसान हो, ये मेरा पूरा ए पोटेंशियल था। बी की अगर हम बात करें तो बी का पोटेंशियल यहाँ से लेके यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ, ठीक है ना, ये हमारा बी है, ठीक है, ये पूरा मेरा बी है, यहाँ पे भी मेरा बी है, यहाँ पे भी मेरा बी है, ठीक है, ये मेरा पूरा ए है। अब तीसरा पॉइंट हमने यहाँ पे माना है सी, यानी कि ये जो तीसरा पॉइंट है ये हमने मान लिया है सी, तो ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक ये, ये पूरा हमारा क्या है सी, यहाँ पे भी सी है, ये पूरा सी है, यहाँ पे भी सी है, ठीक है ना। सो आप देख सकते हो यहाँ पे अब हम लोगों को क्या करना है, ए बी के बीच में एक पॉइंट को कंसीडर कर लेना चाहिए, जैसा कि लास्ट क्लास में भी कर रहे थे। उस पॉइंट को क्या नाम दे दोगे आप, यहाँ पे सी पॉइंट दे दोगे। ए और बी के बीच में जो ये पॉइंट आ रहा है इस पॉइंट को क्या नाम दे दिया हम लोगों ने, पॉइंट सी नाम दे दिया। अब सर्किट को रीड्रॉ करो, अगर आप ध्यान से देखोगे क्या होगा बोलो, यहाँ से ए और सी के बीच में, ए और सी के बीच में ये दो रेजिस्टेंस है, एक रेजिस्टेंस ये ए और सी के बीच में, एक रेजिस्टेंस ये ए और सी के बीच में, तो ये दोनों रेजिस्टेंस ए और सी के बीच में आएँगे। टोटल हमारे पास पाँच है, एक ये है, एक ये है, एक ये है। ए और सी के बीच में ये वाले रेजिस्टेंस को हम कंसीडर करेंगे, तो ए और सी के बीच में ये दो रेजिस्टेंस है, तो यानी कि इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना हो गया, ए और सी के बीच में अगर दो है तो यानी कि ये दोनों पैरेलल में होंगे, यानी कि आर और आर का पैरेलल कॉम्बिनेशन हमें कितना दे देगा, जल्दी से बताओ, आर बाई टू। Are और आर का पैरेलल कॉम्बिनेशन कितना दे देगा, आर बाई टू। अब अगर हम बात करें ये सी और बी के बीच में है, ये सी और बी के बीच में है, यानी कि दो रेजिस्टेंस सी और बी के बीच में भी है, तो यहाँ से भी मेरा रिजल्टेंट कितना आ जाएगा मेरा आर बाई टू। अब एक रेजिस्टेंस मेरा किसके बीच में है, ए और बी के बीच में, तो ये रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा मेरा आर हो जाएगा। क्या यही सर्किट बन जाएगा? क्या पाँचों रेजिस्टेंस हो गए? दो यहाँ रेजिस्टेंस आर बाई टू दे रहे हैं, दो रेजिस्टेंस यहाँ आर बाई टू दे रहे हैं, फोर रेजिस्टेंस ये हो गए, प्लस वन ये हो गए फाइव, तो यानी कि पाँच रेजिस्टेंस मेरे यहाँ पे बन रहे हैं। अब आपका सर्किट सॉल्व हो गया। क्या करना चाहिए? ये दोनों कैसे हैं अगर हम ध्यान से देखेंगे, ये दोनों आपस में कैसे हैं? सीरीज में हैं। इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होगा? अगर आप इनका सीरीज कॉम्बिनेशन निकाल रहे हो, इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन निकाल रहे हो, तो इनका सीरीज कॉम्बिनेशन मुझे देगा R by two plus R by two, यानी कि ये मुझे कितना दे देगा आर. फिर इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन are इसके साथ कैसे है? पैरेलल में है, तो ये दोनों आपस में पैरेलल में हो गए, और आर और आर का पैरेलल हमें कितना दे देगा? ए और बी के बीच में हमारे पास दो आर हो गए, तो यानी कि आर और आर का पैरेलल हमें पता है कितना दे देगा यहाँ से, यहाँ से ये हमें दे देगा आर बाई टू, ये हमें कितना मिल जाएगा यहाँ से आर बाई टू। तो सिंपल है, यहाँ से मेरा फाइनल आंसर कितना आ जाना चाहिए? आर बाई टू आ जाना चाहिए। यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। This is my final answer which is R by two. ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था ये, इसको आप देख सकते हो और आप कर भी सकते हो। मुझे लग रहा है आप लोग अब मेहनत कर रहे हैं, आप वीडियो को पोस्ट करते हैं, उसके बाद क्वेश्चंस करते हैं, अगर ऐसा कर रहे हैं तो बहुत अच्छी आदत बना ली है आपने। यही सबसे सही तरीका होता है इस टाइम पे प्रैक्टिस करने का। आप कहते हैं ना कि सर क्या होता है कि सर आप क्वेश्चंस कराते हैं तो हो जाते हैं, बाद में नहीं होते, तो यही चीज़ है ना, तो आप मेरे करने से पहले क्यों ना ट्राई कर लो, क्यों ना आप मेरे करने से पहले, क्योंकि ये कंसेप्ट तो मैं पढ़ा ही चुका हूँ, आप पहले ट्राई कर लो, फिर सॉल्यूशन देखो तो आपको आइडिया लग जाएगा आप कहाँ गलती कर रहे हो। साथ के साथ आपके एरर भी डिटरमिन हो जाएँगे कि क्या गलतियाँ हो सकती है एग्जाम में। ठीक है, सो इसका आंसर आ गया होगा आर बाई टू। नेक्स्ट देखो इस तरीके का क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसलिए यहाँ पे आपके स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। यहाँ पे आपको रिजल्टेंट निकालना है ए और बी के बीच में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हम ऐसे क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व कर लेते हैं। आपने वीडियो को पॉज किया और इसको सॉल्व किया, वीडियो को पॉज कर लिया होगा, सॉल्व कर लिया होगा, आंसर आ गया होगा। देखो बहुत आसान है, यहाँ पे बस आपको सिर्फ इतना समझना है, ए और बी के बीच में निकालना है। स्टार्ट कहाँ से करें क्वेश्चन, स्टार्ट यहाँ से कर सकते हो, ये दोनों सीरीज में नजर आ रहे हैं, इन दोनों को सॉल्व कर लो, ये सीरीज में है। फोर और एट का सीरीज कनेक्शन कितना दे देगा, ट्वेल्व ओम। फोर और एट का सीरीज कितना दे देगा, ट्वेल्व, और ट्वेल्व और सिक्स पैरेलल में है, ट्वेल्व और सिक्स का पैरेलल कितना देता है, twelve into six divided by twelve plus six, यानी कि ये हो जाएगा सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई एटीन, ये हमें दे देगा फोर ओम। यानी कि अब हम पहले इन दोनों को सीरीज में ले चुके हैं, उस सीरीज को इसके साथ पैरेलल में लेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर ओम। यानी कि इन तीनों को सॉल्व करके फोर ओम आ चुका है, इन तीनों को सॉल्व करके कितना आ चुका है, फोर फोर ओम चुका है। इन दोनों को सॉल्व करके ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्स को सॉल्व करके कितना आ गया, four. Twelve into six seventy two divided by eighteen, eighteen into four, ये हो गया हमारा सेवेंटी टू। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ये फोर है, ये फोर है और ये एट है, यानी कि अगर हम सर्किट देखें तो ये बन गया मेरा फोर ओम और यहाँ पे मेरा कितना बन गया फोर ओम, और अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे कितना बन गया मेरा एट ओम। ये तीनों आपस में कैसे हैं, सीरीज में है। कितना आ जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे, four plus four eight, eight plus eight sixteen.
यानी कि यहाँ से जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आ गया, मेरा जो आर इक्विवेलेंट आ गया है, यहाँ पे कितना बन गया, यहाँ पे 8 प्लस एट सिक्सटीन ओम बन गया है। तो यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा, 16 ohm is the final result here. Okay, clear है? सो ये इंपॉर्टेंट है कि अगर ऐसे क्वेश्चंस हम जल्दी कर लें और हम अपना टाइम बचाएँ और इसको फास्ट करें तो बाकी क्वेश्चंस के लिए हमारे पास समय बचता है। कितना टाइम लगा आपको आइडियली इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, मुझे बता सकते हो कितना समय लगा आपको इसको सॉल्व करने में? क्या आपने एक मिनट के अंडर अंडर ये क्वेश्चन सॉल्व किया? बहुत बढ़िया, अगर आपने एक मिनट के अंडर अंडर ये कर लिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ये क्वेश्चन ऐसा है, मैंने एक डीपीपी में भी शेयर किया था, अगर आपको याद हो। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, ये क्वेश्चन कुछ सिमेट्रिक क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं सिमेट्री प्रॉब्लम, ठीक है ना। यहाँ पे हम एक सिमेट्री टाइप देख सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा ना, एक चीज हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगर आप आगे बढ़ेंगे तो एक चीज समझना, यहाँ पे ना करने के लिए हमें एक सर्किट कंसीडर कर लेना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मान लो मैंने ये सेल कंसीडर किया, तो यहाँ सिमेट्री कैसी है? सिमेट्री ऐसी है कि अगर आप यहाँ एक मिरर मान लो, सोचो यहाँ पे एक शीशा लगा हुआ है। अब आप ध्यान से देखो क्या सिमेट्री है यहाँ पे, जो इस शीशे में लेफ्ट साइड है वही राइट साइड है, यानी कि राइट साइड इसकी मिरर इमेज दिख रही है, दिख रही है, देख सकते हो। इस मिरर के लेफ्ट साइड और राइट साइड एक जैसी चीज है, इसलिए इसको मिरर सिमेट्री कहते हैं। कैसी सिमेट्री कहते हैं यहाँ पे? मिरर सिमेट्री। तो मिरर सिमेट्री कौन सी एक्सिस पे है? वाई एक्सिस पे हमें एक मिरर सिमेट्री नजर आ रही है, यानी कि इस एक्सिस के अबाउट लेफ्ट साइड और राइट साइड एक जैसा माहौल है, मिरर सिमेट्री है। आ रहा है समझ में? तो ऐसे केस में क्या करते हैं, जहाँ आपको ऐसी मिरर सिमेट्री विजुअलाइज हो जाए, आपको यहाँ सिमेट्री समझ में आ गई, इसलिए मैं इसको मिटा रहा हूँ। आप एक चीज समझना, देखो ये रेजिस्टेंस ये बराबर, ये रेजिस्टेंस ये बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर। ऐसे में यहाँ पे अगर आप कोई करंट देंगे, मान लो आपने कोई करंट दिया आए, तो वापस भी कितना करंट आना चाहिए यहाँ से? टोटल आए, क्योंकि सेल से जितना करंट चलेगा उतना ही करंट वापस आएगा सेल में, है ना। सेल से जितना करंट चलेगा उतना ही करंट घूम फिर के सेल में वापस आएगा। यहाँ पे अगर ये करंट डिवाइड होता है दो हिस्सों में, मान लो यहाँ जाता है I one और यहाँ जाता है आई टू। अब सिमेट्री से आप कह सकते हो अगर यहाँ से I one ऊपर गया है तो यहाँ से I one नीचे आना चाहिए, यही सिमेट्री है। बस ये फर्क है कि यहाँ से ऊपर जा रहा है तो यहाँ से नीचे आना चाहिए, तो यहाँ से कितना करंट नीचे आना चाहिए? I one ही आना चाहिए, और यहाँ से कितना आना चाहिए? आई टू, ठीक है ना। ऑब्वियसली I break हुआ था I one plus I two, तो I one plus I two add होके फिर से आई बन गया, ठीक है। और उसके बाद अगर हम ध्यान से देखें यहाँ तक हमारा करंट गया है, लेटेस्ट से कितना करंट गया है? I one. अब ये दो हिस्सों में टूट गया, मान लो यहाँ कुछ करंट चला गया I three, तो यहाँ कितना करंट जाएगा? I one minus I three. अब ये और ये, ये दोनों रेजिस्टेंस, इन दोनों से सिमेट्री है। यहाँ से अगर I three ऊपर गया है तो यहाँ से I three वापस आएगा, वो तो हमें दिख भी रहा है कि I three ऊपर जाएगा तो I three वापस आएगा। अब यहाँ से I one minus I three गया है तो यहाँ भी ऊपर कितना जाना चाहिए? जितना यहाँ से नीचे आया उतना यहाँ से ऊपर जाना चाहिए। कितना जाना चाहिए? I one minus I three.
कितना ऊपर जाना चाहिए? I one minus I three. यहाँ से सीधा आई टू गया और यहाँ से आई टू गया, इसका मतलब है ये आई टू करंट सीधा सीधा जा रहा है। आप देख सकते हो आई टू करंट इसमें गया और सीधा निकल गया। देखा जाए ये दोनों सीरीज में नहीं हो गए क्योंकि इन दोनों में सेम करंट हो गया, यहाँ से आई टू गया था और सीधा निकल गया। यानी कि ये एक पॉइंट यहाँ पे जरूर आपको जंक्शन दिख रहा है, आपको नजर आ रहा है ये वायर यहाँ टच हो रही है, पर ये जो करंट नीचे गया था वही करंट ऊपर चला गया और यहाँ से करंट सीधा निकल गया। तो देखा जाए इस जंक्शन पे कुछ एक्सचेंज नहीं हो रहा, जो करंट यहाँ आ रहा था ये सीधा ऊपर चला गया और ये करंट सीधा नीचे चला गया। यानी कि क्या मैं सर्किट को रीड्रॉ करके ऐसे बना दूँ तो सेम इफेक्ट आएगा? अगर मैं सर्किट को रीड्रॉ कर दूँ, let us से ये मेरा एक रेजिस्टेंस है, ये मेरा दूसरा रेजिस्टेंस है, ये मेरा फिर पहला रेजिस्टेंस, ये एक और रेजिस्टेंस, और इसके साथ साथ फिर ये वाले रेजिस्टर्स बना देता हूँ, एक ये वाला था, एक ये वाला था, है ना, और यहाँ से ये ब्रांच नीचे आ रही थी कुछ इस तरीके से। अब मैं इसको हवा में उठा देता हूँ। हवा में उठाया क्यों है सोचो, क्योंकि आप जानते हो जो करंट यहाँ जा रहा है वो सीधा ही ऊपर जा रहा है, तो यानी कि यहाँ जंक्शन पे कुछ हो नहीं रहा, और जो करंट यहाँ आ रहा है वो सीधा आ रहा है बाय सिमेट्री, यानी कि यहाँ पे जो करंट आ रहा था आई टू वो सीधा का सीधा निकल गया था, और यहाँ पे जो करंट नीचे आ रहा था I one minus I three ये भी सीधा आके ऊपर निकल गया था। यानी कि यहाँ पे मैं इसको इससे टच करूँ ना करूँ फर्क नहीं पड़ता। हाँ, पर सॉल्व करना आसान हो जाता है अगर मैं इसको इससे टच नहीं करूँ तो मुझे नजर आ रहा है ना टच करने के बाद हम ये कह सकते हैं अगर ये रेजिस्टेंस आर है, ये आर है, ये वाला भी आर है, ये वाला आर है, ये सारे रेजिस्टेंस अगर सेम है, मान लेते हैं आर है, तो ये नजर आ रहे हैं कि ये दोनों सीरीज में हो गए। दिख रहा है आपको ये दोनों आपस में कैसे हो गए हैं, सीरीज में हो गए, और ऊपर वाले दोनों सीरीज में हो गए हैं। कहने का मतलब है यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हो, ये इसके साथ सीरीज में हो जाएगा, कितना आ जाएगा इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन टू are, और ये इसके साथ सीरीज में हो जाएगा और इनका भी सीरीज कॉम्बिनेशन कितना आ जाएगा आप देख सकते हो टू are, ठीक है। और उसके बाद ये दोनों आपस में क्या हो जाएँगे, पैरेलल। टू are और टू are का पैरेलल कितना होता है जल्दी से बताओ, टू are और टू are का parallel two R by two यानी कि आर. कहने का मतलब है अब मैं सर्किट को यहाँ से रीड्रॉ कर सकता हूँ। यहाँ पे इन दोनों को भी आप सीरीज में लगा देना क्योंकि ये भी सीरीज में, इनका भी रिजल्टेंट कितना आ जाएगा टू are. तो दोबारा से अगर मैं सर्किट को बना रहा हूँ, यहाँ बना देता हूँ, let us से ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, तो दोबारा से बना देते हैं, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ए और बी के बीच में एक हमें नजर आ रहा है कितना टू are, ये वाला रेजिस्टेंस टू are. अब इन दोनों का टू are, इन दोनों का टू are और ये दोनों पैरेलल में कितना दे रहे थे आर, एक आर ये बचा एक आर ये बचा, यानी कि ऊपर है आपका आर और उन दोनों का रिजल्टेंट are और ये आर। ये वाला रेजिस्टेंस मैंने यहाँ दिखाया है, देखो इन दोनों का, इन दोनों का आपस में जो कॉम्बिनेशन है वो मैंने ये दिखाया है और ये वाला रेजिस्टेंस मैंने यहाँ दिखाया है, ये वाला रेजिस्टेंस मैंने यहाँ दिखाया है। ये कितना हो गया अगर आप ध्यान से देखोगे थ्री are, इन तीनों का रिजल्टेंट थ्री are हो जाएगा और नीचे टू are है। ऊपर तीनों का जो रिजल्टेंट है ये तीनों सीरीज में है तो इनका सीरीज में कितना मिलेगा आपको पता है थ्री are मिलेगा।
और उसके साथ टू are parallel में है तो इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन आर इफेक्टिव दे देगा, या आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? Three R into two R divided by three plus two R यानी कि फाइव are. तो आप देख सकते हो ये आ जाएगा six R square by five R यानी कि सिक्स आर बाय फाइव, ये आपको मिलेगा six R by five. This is the final answer. Okay, देख सकते हो कैसे इस क्वेश्चन पे हम लोग गए हैं, यानी कि एग्जाम में जब ये आएगा तो हमें पहले ही पहचानना पड़ेगा यह मिरर सिमेट्री है, यानी कि हमें पहले से एनालाइज हो जाना चाहिए, क्योंकि ऐसी एक मिरर सिमेट्री है तो इसका यहाँ जंक्शन से कनेक्शन आप तोड़ सकते हो, इसको यहाँ में हवा में आप उठा सकते हो, इसको हवा में लिफ्ट कर दोगे तो तो हमें पता चल जाएगा ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, फिर ये पैरेलल में, फिर ये तीनों सीरीज में और ये दोनों सीरीज में, और सॉल्व करने के बाद सिक्स आर बाय फाइव। ठीक है ना, इसको सिमेट्री प्रॉब्लम कहते हैं। यहाँ पे हमें एक मिरर सिमेट्री नजर आ रही थी, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री डी क्यूब सर्किट्स। देखो ये एनसीईआरटी में भी है। अब थ्री डी क्यूब सर्किट को पूरा सॉल्व कर सकते हो आप दो चार मिनट लगा के, पाँच मिनट लगा के, या फिर हमें इसका रिजल्ट याद होना चाहिए। मैं आपको कहूँगा इसका रिजल्ट याद होना चाहिए, क्योंकि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में इसको डिराइव करना यानी कि खामा खा पंगा लेना। पंगा क्यों ले रहे हैं हम, क्यों लेना हमें, क्योंकि हमें पता है कि इसका आंसर वही आएगा जो हर बार आएगा सॉल्व करके। तो इसको आप एग्जाम में पूरा सॉल्व नहीं कर पाओगे, मुझे पता है कोई ना कोई गलती करोगे। सो it's better अगर ये आ जाता है इस तरीके से हमें क्यूब स्ट्रक्चर दे देता है और सारे रेजिस्टेंसेस सेम दे देता है, आर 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 आर. इसमें सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, ए और बी पे, ए और बी पे क्या लगा रहे हैं, बैटरी लगा रहे हैं। मान लो ए और बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस चाहिए, यानी कि यहाँ हम फाइंड क्या करना चाहते हैं, फाइंड इक्विवेलेंट, ठीक है ना, यहाँ पे हम क्या जा-, जानना चाहते हैं, find equivalent resistance between A and B. यहाँ पे ए एंड बी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने की हमारी कोशिश है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ए और बी को हम क्या बोलते हैं, ये दो एजेस पे लगे हुए हैं, हमने वायर कहाँ लगाई है, दो एजेस पे, यानी कि हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना चाहते हैं बिटवीन एजेस, है ना, between two edges, two consecutive edges. तो ए और बी ये भी हो सकता है, हो सकता है मैं बी और सी के बीच में निकालूं, इन दोनों के बीच में निकालूं तो भी वही आंसर आएगा, मैं इन दोनों, इन दोनों के बीच में लगा लूँगा तो भी वही आंसर आएगा बाय सिमेट्री, यानी कि ए और बी के बीच में निकालूं या फिर बी और सी के या बी और डी के या फिर इन दोनों के, कोई भी एक एज को पकड़ लो, उसके अक्रॉस रिजल्टेंट निकालना हो, इसका आंसर आता है सेवन आर बाई ट्वेल्व। ठीक है ना, इसका आंसर क्या आता है, सेवन आर बाई ट्वेल्व। पूरा मेथड भी है इसको सॉल्व करने का, एनसीईआरटी में भी दिया है, बट मैं आपको फिर बोलूंगा नहीं पढ़ना इस चक्कर में, इसको छोड़ो, इसको अगर आप इसका आंसर याद रख पाओगे तभी एग्जाम में होगा, अदरवाइज इसको डिराइव करना इट्स अ टास्क। मैं इसको याद करने का तरीका जरूर बताऊंगा कि इसको याद कैसे रखना है। तो अक्रॉस the edge अगर आप यहाँ रिजल्टेंट निकाल रहे हैं तो यहाँ सेवन आर बाई ट्वेल्व आएगा।
उसी तरीके से अगर आप अक्रॉस the face निकाल रहे हैं, फेस का क्या मतलब होगा, ये आप देख सकते हैं, ये इसका फेस है, मान लो ये देख सकते हो, ये एक इसका फेस है। इस फेस के अक्रॉस हम लोग देख रहे हैं अलोंग the diagonal ए और बी, आप देख सकते हो ये फेस के अक्रॉस है अलोंग the diagonal, इसको आप अलोंग डायगोनल भी कह सकते हो, फेस डायगोनल के अक्रॉस हम लोग देख रहे हैं। तो जैसे कि यहाँ ए बी, ये वाला ए और बी मैंने पॉइंट यहाँ लिया है, ये इसका एक फेस है, इसके अक्रॉस भी ले सकते हो, या फिर आप कह सकते हो कि सर अगर मैं ये वाला फेस ले लूं, देख सकते हो नीचे वाला भी ले सकते हो, इन दोनों के अक्रॉस भी ले सकते हो, इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस भी ले सकते हो, या फिर इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस भी ले सकते हो, ये भी मेरा फेस डायगोनल होगा। कोई भी फेस कंसीडर कर लो, आप चाहो तो ये वाला फेस कंसीडर कर लो, अगर आप ये फेस कंसीडर कर रहे हो आप इसके और इसके पॉइंट के बीच में देख सकते हो, या फिर इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में देख सकते हो। ये सब फेस डायगोनल है, किसी भी फेस डायगोनल के बीच में हम यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो वो कितना आ रहा है, नाइन आर बाय ट्वेल्व आ रहा है। कितना आएगा, nine R by twelve. Next अगर आप ध्यान से देखोगे ये है बॉडी डायगोनल, ये जो हम नेक्स्ट देख रहे हैं इसको हम बोल सकते हैं यहाँ बॉडी डायगोनल के अक्रॉस है। बॉडी डायगोनल का मतलब आप जानते हो क्यूब में अगर आपने एक पॉइंट ये लिया है तो बिल्कुल अपोजिट पॉइंट इधर, ठीक है ना, यानी कि एक कॉर्नर से दूसरे ये वाले कॉर्नर पे, जैसे हमारा कमरा है उसका एक कॉर्नर यहाँ है, दूसरे कॉर्नर यहाँ, इन कॉर्नर्स के बीच में अगर मैं बात कर रहा हूँ, चाहे आप ये और ये भी ले सकते हो, आप इन दोनों को भी बॉडी डायगोनल कह सकते हो, इसको और इसको भी कंसीडर कर सकते हो, ये भी बॉडी डायगोनल है, ठीक है ना। अभी मैंने कौन सा बॉडी डायगोनल लिया है, ये वाला और इधर पीछे वाला, ठीक है ना। तो ये हमारा बॉडी डायगोनल हमने कंसीडर किया है और इसके बीच में जो रिजल्टेंट आता है वो टेन आर बाई ट्वेल्व आता है। याद रखने का तरीका है, सबसे पहले आप देखो यहाँ पे था हमारा एज, फिर हमने देखा है कितना फेस और फिर बॉडी, यानी कि आप इसको ऐसे याद रख सकते हो एच ई एफ और फिर बॉडी ई एफ बी, ठीक है ना। ई एफ बी करके याद रख सकते हो इसको, ई एफ बी बहुत आराम से आप याद रख सकते हो। तीनों में डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कर दो, twelve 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 seven nine ten, इस तरीके से आप याद रख सकते हो, ठीक है ना। सेवन नाइन टेन, अगर सारे रेजिस्टेंस मेरे आ रहे हैं तो आर से तो मल्टीप्लाई करना ही है आपको, मल्टीप्लाई बाय are. तो अगर आप देखोगे एच वाले केस में seven R by twelve, face diagonal के बीच में नाइन आर बाई ट्वेल्व और ये बॉडी डायगोनल में टेन आर बाई ट्वेल्व हमारा आंसर आता है। मैं चाहूँ तो इसको और सिंप्लीफाई कर सकता हूँ, फाइव आर बाई सिक्स भी लिख सकता हूँ, बट मैंने जानबूझ के ट्वेल्व रखा है ताकि याद रखना आसान रहे, आप इसको आसानी से याद रख पाओगे, है ना। इसको भी आप क्या कह सकते हो, थ्री से आप कैंसिल कर सकते हो, थ्री आर बाई फोर कह सकते हो, बट मैंने जानबूझ के ऐसे लिखा है क्योंकि इससे थोड़ा सा याद करना आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ से आप इसको थोड़ा सा याद कर लोगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। इस तरीके से आप याद रख सकते हो, E F B twelve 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 seven nine ten, इस तरीके से आप इसको याद कर लो, ओके, सो यहाँ पे हम लोगों को ये याद रखना इसलिए जरूरी है, मैं इसका पूरा डिराइव भी करा सकता हूँ, बट मुझे पता है जितना आप डेरिवेशन में इस टाइम टाइम दोगे उससे कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि फाइनली इतना सिलेबस है कि हम लोग सारी चीजें नहीं करके जा सकते एग्जाम में। और इसका तरीका यही है, अगर आपको डेरिवेशन भी आती है तो भी आप डेरिवेशन ना करें, इसको याद रख के जाएँ। कॉम्पिटेटिव एग्जाम की थोड़ी सी ट्रिक, थोड़ी सी टेक्नोलॉजी, थोड़ा सा तरीका अलग होता है। जहाँ पे मुझे पता है कि वहाँ बेसिक चाहिए, वहाँ बेसिक चाहिए, बट इसका और कोई बेसिक नहीं चाहिए, इसमें आपको याद ही रखना है, क्योंकि आपको सारे रेजिस्टेंस सेम दे दे तो आप कर सकते हो। मान लो सारे रेजिस्टेंस आपको सिक्स ओम दे दे तो आंसर आ जाएगा seven into six by twelve, ठीक है ना। यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका फेस डायगोनल में nine into six by twelve, और अगर बॉडी डायगोनल बोले ten into six by twelve, मतलब सारे रेजिस्टेंस सेम दे देगा। और इसमें ज्यादा और कोई क्वेश्चन नहीं घुमाएगा, सेम दे ही देगा आपको, ज्यादा नहीं घुमा सकता इसमें क्वेश्चन, यही दे सकता है अगर देगा, इसलिए इसको आपको याद रखना है। Now next is Wheatstone bridge, जो कि हम लोगों ने कैपेसिटर के केस में भी पढ़ा था। कैपेसिटर्स जब हम पढ़ रहे थे तब भी हमने व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में चर्चा की थी, तो ये वही है व्हीटस्टोन ब्रिज। कैसा दिखता है इसका सर्किट व्हीटस्टोन ब्रिज का, वहां पे भी हमने देखा था, यहाँ पे भी एक बार दोबारा से देख लेते हैं। तो अगर आप कोई व्हीटस्टोन ब्रिज कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो it will look like this, इस तरीके का एक स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, एक रेजिस्टेंस आपको यहाँ मिला, यहाँ पे एक रेजिस्टर बना देते हैं, यहाँ पे एक रेजिस्टर बना देते हैं, तो इस तरीके का एक सर्किट बनता है, इसको हम बोलते हैं व्हीटस्टोन ब्रिज, ठीक है ना। ऐसा सा एक सर्किट है, इसको हम क्या बोलते हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज। और यहाँ पे हम अपनी बैटरी लगा सकते हैं, इस तरीके से हम अपनी बैटरी को कनेक्ट कर सकते हैं। ये मेरा हो गया आर वन, ये मेरा हो गया are to, ये हो गया मान लो आर थ्री, ये हो गया मेरा आर फोर, और इसको मैंने बोल दिया आर फाइव। नेमिंग आप कुछ भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी नेमिंग दे सकते हो। ऐसे में व्हीटस्टोन ब्रिज हम कंसीडर करते हैं। मैं इन पॉइंट्स को कुछ नाम दे देता हूँ, ए इसको बोल देता हूँ, बी इसको बोल देता हूँ, सी इसको कह देता हूँ, डी, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज इस तरीके का सर्किट है, इसकी बैलेंस कंडीशन पे हम चर्चा करते हैं। ये बैलेंस्ड कब होता है, इसको हम बैलेंस्ड कब कहते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कैपेसिटर के केस में मैंने बताया था, इसकी भी बैलेंस कंडीशन है। इसकी बैलेंस कंडीशन आप लोग जानते होंगे अब तक तो पता है ना क्या होती है बैलेंस कंडीशन। बैलेंस कंडीशन का मतलब है बी और वीडी, यानी कि इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो जाता है बैलेंस कंडीशन में। इसको हम बोलते हैं बैलेंस कंडीशन, यानी कि नो करंट थ्रू R5 है ना, नो करंट थ्रू R5, यहाँ पे कोई करंट R5 से नहीं जाएगा, ठीक है ना, नो करंट थ्रू R5। कभी-कभी वो यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगा के कहता है नो डिफ्लेक्शन, बात वही है। अगर आपने यहाँ गैल्वेनोमीटर लगाया और लिख रहे हो नो डिफ्लेक्शन तो भी मतलब वही है, या फिर नो करंट थ्रू R5, एक ही बात है। इसके अलावा अगर हम ध्यान से देखेंगे, अगर ऐसा होता है तो क्या होगा, या फिर ऐसा कब हो सकता है, इसकी कंडीशन क्या है, ऐसा कब हो सकता है, when ऐसा तब हो सकता है when in दोनों का रेशियो इन दोनों के बराबर हो या इन दोनों का रेशियो इन दोनों के बराबर हो। या तो आप हॉरिजॉन्टली इसका इससे रेशियो इसका इससे ले लो, या फिर इसका इससे रेशियो इसका इससे रेशियो ले लो वर्टिकली। तो मैं हॉरिजॉन्टली लेके दिखा देता हूँ, आप लिख सकते हो R1 divided by R2 किसके बराबर, R4 divided by R3, आप इस तरीके से लिख सकते हो। या फिर आप क्या कर सकते हो, इसका इससे ले लो, यानी कि R1 divided by R4 किसके बराबर होगा, अब इसका इससे ले लो R2 divided by R3 के बराबर, R2 divided by R3 के बराबर, ठीक है ना। सो आप देख सकते हो इस तरीके से ये बैलेंस कंडीशन है, ये हम लोगों को याद रखनी है। ऐसी कंडीशन हमने कैपेसिटर्स के टाइम पे भी देखी थी, जब हमारे कैपेसिटर्स लगे थे यहाँ पे, रेजिस्टेंसेस की बजाय कैपेसिटर्स यहाँ लगे थे, तो यही हमारी बैलेंस कंडीशन वहाँ पे हो जाती थी। इसी को हम बैलेंस कंडीशन बोलते हैं व्हीटस्टोन ब्रिज की, ठीक है ना। यहाँ कोई करंट यहाँ से नहीं जाएगा, बी और डी का पोटेंशियल सेम होगा, कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है बी और डी में, इसलिए कोई करंट यहाँ से फ्लो नहीं करता है, ठीक है। तो ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज है। जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन के थ्रू हम लोग आगे बढ़ेंगे यहाँ पे। For the following diagram the galvanometer shows zero deflection, then what is the value of R. अब देखो ये वही क्वेश्चन हो गया, ये कुछ व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा ही सर्किट आपको नजर आ रहा है। आप देख सकते हो यहाँ 100 है, 200 है, यहाँ 40 है और यहाँ दो हमने पैरेलल में लगाए और वो कह रहा है गैल्वेनोमीटर पे कोई डिफ्लेक्शन नहीं है। क्या कह रहा है यहाँ पे, गैल्वेनोमीटर पे कोई डिफ्लेक्शन नहीं है। इसका क्या मतलब है, गैल्वेनोमीटर पे कोई डिफ्लेक्शन ना होने का मतलब ये है कोई करंट नहीं जा रहा। वो कब जाता है, जब इसका रेशियो इससे बराबर होता है, इसका रेशियो इससे। यानी कि यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो 100 और आर पैरेलल में है, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या होगा 100 और आर का, आप बोल सकते हो 100 R divided by 100 plus R लिख सकते हो, ठीक है ना। अब आप इसको मान लो आर वन, ये हो गया are to, इसको मान लो आर थ्री, are four, ऐसे कुछ मान लो। तो इन दोनों का रेशियो यानी कि आप लिख सकते हो 100 divided by 200, balance condition यही है, is equals to this resistance by this. वो रेजिस्टेंस कितना आप देख सकते हो, वो है 100 into R divided by 100 plus R, और किससे डिवाइड करना है हमें, इससे 40 से डिवाइड करना है, डिवाइडेड बाय 40, ठीक है ना। डिवाइडेड बाय कितना आ गया यहाँ पे, 40 आ गया। कितना आ जाएगा इसको सॉल्व करके आप देख सकते हो, एक जीरो से ये जीरो कटा, ये कितना चला गया, ये आ गया आपका आ, एक जीरो से जीरो चला गया, ये 2.5 आ गया, है ना, ये कुछ मेरा 2.5 आ गया। अब आप क्या कर सकते हो, ये दोनों जीरो से दोनों जीरो काटो, 2.5 को उधर ले जाओ और 100 प्लस are को इधर ले जाओ, तो यहाँ से आ जाएगा 100 प्लस आर लेफ्ट साइड आ गया, ठीक है, और राइट साइड क्या आ गया, 2 इंटू टू पॉइंट फाइव, यानी कि ये बन गया आपका 5, ठीक है ना, इंटू are.
यही कंडीशन बन गई अगर हम ध्यान से देखेंगे। इस आर को इधर ले जाओ, यानी कि 100 is equals to कितना आ जाएगा? Four R, five R minus R, four R. R की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से? 25 ओम। यहाँ से जो आर की वैल्यू आ जाएगी ये कितनी आ जाएगी यहाँ से? 25 ओम। तो यानी कि यहाँ से जो मेरा रिजल्टेंट, यानी कि रिजल्टेंट नहीं, सॉरी, यहाँ से जो मेरा रेजिस्टेंस आया है, आर की वैल्यू आई है, वो डेफिनेटली 25 ओम आई है। तो इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? 25 ओम। कितना आंसर आ जाएगा इसका जल्दी से देखो, 25 ओम, ये मेरा फाइनल आंसर है। ठीक है, आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 13 resistance, each of resistance R ohm are connected in the circuit as shown in the figure below. The effective resistance between A and B. अब आप देखो ध्यान से, यहाँ पे पॉइंट ए ये रहा, दिख रहा है आपको, और पॉइंट बी ये रहा, इसके बीच में ये कुछ तेरह रेजिस्टेंसेस लगाए हैं, आप काउंट करके भी देख सकते हो। ये ओवरऑल कुछ थर्टीन रेजिस्टेंस होंगे, काउंट कर लो, तीन ये हो गए, तीन ये हो गए, कितने हो गए? थ्री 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 थ्री, है ना, ट्वेल्व रेजिस्टेंसेस ये हो गए और एक बीच में है, यानी कि थर्टीन रेजिस्टेंसेस यहाँ लगे हुए हैं। ठीक है, अब आपको इनके बीच में निकालना है तो आपको क्या करना चाहिए, आप देख सकते हो ये दोनों आपस में कैसे हैं, इन दोनों को ध्यान से देखो, ये आपस में सीरीज में कनेक्टेड है, इनका रिजल्टेंट निकाल सकते हो। आर और आर सीरीज में नजर आ रहे हैं आपको, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ये दोनों आर भी सीरीज में है, ये दोनों आर भी सीरीज में है और ये दोनों आर भी सीरीज में है। ये विजुलाइज कर पा रहे थे? देखो ध्यान से, क्या ये विजुलाइज किया था आप लोगों ने? पक्का पक्का देख लो, ध्यान से देख लो, अगर नहीं कर पा रहे तो इसको सोचो कि ऐसे हैं ये। अरे भाई देखो ना बेटे, जो करंट इसमें जाएगा वो इसमें जाएगा, ये दोनों सीरीज में और इनका रिजल्ट इसके साथ पैरेलल में हो जाएगा। वैसे ही ये दोनों सीरीज में और वो इसके साथ पैरेलल में, ये दोनों सीरीज में इसके साथ पैरेलल में, ये दोनों सीरीज में और इसके साथ पैरेलल में। यानी कि अगर आप ध्यान से सर्किट देखो, ये सर्किट ऐसे है, ए और बी, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे मेरा ये व्हीटस्टोन ब्रिज ही है। अगर मैं ध्यान से दिखाऊं, ये कुछ नहीं है, ये व्हीटस्टोन ब्रिज है, जिसको रियलाइज नहीं हो रहा है उसके लिए मैं ये ड्रॉ कर रहा हूँ। आप देख सकते हो ये ऐसे ही है, ये बीच वाला जो सर्किट है इसके साथ ऊपर वाले ये दो पैरेलल में है, इनका रिजल्ट क्या होगा आर और आर का, ये हमें कितना दे देगा, इनका सीरीज कनेक्शन दे देगा टू are, है ना। ये आर और आर हमें क्या दे देगा टू are, यानी कि इसके पैरेलल में ऐसे टू are है, ये टू are हो गया, ये आर हो गया, ऐसे ही इसके पैरेलल में भी क्या बना, ठीक है, टू are और ये हो गया आर, है ना। इन दोनों का रिजल्ट टू are, वो इसके साथ पैरेलल में आर, इस तरीके से हमें मिल जाएगा। ऐसे ही इन दोनों को सॉल्व कर सकते हैं, आर और आर सीरीज में है, तो यानी कि ये मेरा आर था और इसके साथ पैरेलल में क्या लगा सकता हूं मैं, टू are, इसके साथ पैरेलल में क्या लगा सकता हूं मैं, टू are. ऐसे ही यहां पे आ जाओ, ये मेरा आर है और इसके साथ पैरेलल में क्या आ जाएगा, टू are. नजर आ गया अच्छे से, ठीक है ना। क्या इन दोनों का रिजल्ट, इन दोनों का रिजल्ट, इन दोनों का सारा सेम है, यानी कि इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे बराबर ही आएगा, क्योंकि one ratio one, one ratio one यही आएगा ना, ये दोनों सेम है। पर इनका रिजल्ट है कितना बताओ, जल्दी से बताओ इन दोनों का रिजल्ट है कितना, इन दोनों का रिजल्ट क्या आएगा, टू आर और आर का कितना रिजल्ट आएगा पैरेलल में, two R into R divided by two R plus R, यानी कि आ जाएगा two R divided by three. कहने का मतलब है ये है मेरा टू आर बाई थ्री, ये भी हो गया मेरा टू आर बाई थ्री, ये भी मेरा हो गया टू आर बाई थ्री, ये भी हो गया मेरा टू आर बाई थ्री। इसको भी हम क्या लिख सकते हैं, टू आर बाई थ्री, इसका भी रिजल्ट कितना होगा टू आर बाई थ्री, और इसका भी रिजल्ट कितना आ जाएगा टू आर बाई थ्री। जब मैं इसको सॉल्व कर लूंगा, इसको सॉल्व करके भी टू आर बाई थ्री, इसको सॉल्व करके भी टू आर बाई थ्री ही आएगा, ठीक है। और ऐसे में हमें क्या पता है यहाँ से कोई करंट नहीं जा रहा, तो अगर इससे कोई करंट नहीं जाता, कहने का मतलब है अगर इस बीच वाले से कोई करंट नहीं जाता तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या बनेगा, सोचो यहाँ पे भी अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस की बात करें, यहाँ से ए और सी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या बनेगा, आप इसको रिमूव कर सकते हो, आप आर फाइव को रिमूव कर सकते हो, बीच वाले को यहाँ से रिमूव कर सकते हो, तो इक्विवेलेंट बनेगा इन दोनों का सीरीज, इन दोनों का सीरीज, बाद में पैरेलल, यानी कि आर इक्विवेलेंट अगर आपको देखना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, series of R one R two, है ना, पहले आर वन are to का सीरीज हो जाएगा R one plus R two, और किसका सीरीज है, इन दोनों का R four R three, R four plus R three बन जाएगा, और बाद में ये दोनों कैसे आ जाएंगे, पैरेलल में आ जाएंगे, इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालोगे तो इक्विवेलेंट आ जाएगा। तो ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, और फिर क्योंकि आप इसको हटा दोगे, इसको हटा दोगे तो बेटा ये दोनों सीरीज में हो जाएंगे और ये सीरीज में हो जाएंगे, बाद में पैरेलल में। वही चीज हमें यहाँ करनी चाहिए अब, ठीक है ना। इस वाले में भी हमें क्या करना है, यही करना है। अगर हम ध्यान से देखें, ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, इन दोनों का सीरीज कितना होगा, two R by three plus two R by three, कितना हो जाएगा फोर आर बाई थ्री, फिर से two R by three, two R by three, four R by three. यानी कि अगर मैं फाइनल सर्किट बनाऊं तो यहां से ऊपर की तरफ मेरे को रिजल्ट मिलेगा फोर आर बाई थ्री। कैसे आया, two R by three, two R by three series में फोर आर बाई थ्री, ऐसे ही नीचे भी आ जाएगा फोर आर बाई थ्री। और फिर हमें क्या करना पड़ेगा, इक्विवेलेंट निकालना है, तो इसका हाफ कितना हो जाएगा four R by three into two, यानी कि टू आर बाई थ्री। यही मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा। तो फाइनल आंसर मेरा आ जाएगा two R by three ohm. ठीक है, थोड़ा सा देखने में कॉम्प्लेक्स है सर्किट, पर है इतना मुश्किल नहीं, बहुत आसान है। इन दोनों को सीरीज सॉल्व करो, कितना आया टू are, इसके साथ पैरेलल सॉल्व करो, कितना आ गया यहाँ पे टू आर और R, two R by three. ऐसे ये टू आर बाई थ्री, ये टू आर बाई थ्री, ये टू आर बाई थ्री, यहाँ सर्किट हमें नजर आ रहा है। तो चारों रेजिस्टेंस मेरे टू आर बाई थ्री है और बीच वाला मेरा आर है, पर इसको आप हटा सकते हो। क्यों हटा सकते हो, बैलेंस्ड है, इन दोनों का रेशियो इनके बराबर है या नहीं, two R by three by two R by three one, two R by three by two R by three one, इसका रेशियो वन आ रहा है, इसका भी वन आ रहा है, चारों ही बराबर है। तो ऐसे में इसको हटाओगे तो ये दोनों सीरीज में फोर आर बाई थ्री, ये दोनों सीरीज में फोर आर बाई थ्री, बाद में पैरेलल उसका हाफ हो जाएगा, यानी कि two R by three. Same resistance parallel में होते हैं तो उसका हाफ हो जाता है। ठीक है, क्लियर है ना। दो रेजिस्टेंस अगर सेम हो और पैरेलल में हो तो उसका आधा हम कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the current I in the given circuit will be. तो पहले तो ये समझने की कोशिश करें, ये सर्किट बिल्कुल पीछे वाले सर्किट जैसा ही है, व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा ही है, मतलब ये कुछ ना कुछ इसी सर्किट की कॉपी है, वो वाला सर्किट इसी सर्किट जैसा बनाया जा सकता है। कैसे बनाया जा सकता है, आप इसको थोड़ा सा ड्रॉ कर सकते हो। अगर आपको नहीं रियलाइज हो रहा तो आप यहाँ नाम दे दो इस पॉइंट को ए, इसको नाम दे दो बी, इस पॉइंट को नाम दे दो सी, इस पॉइंट को नाम दे दो आप कुछ डी, इस तरीके से कुछ नाम दे दो ए बी सी डी। अब अगर आप ध्यान से देखोगे, आप रीड्रॉ करो, आप ए और सी के बीच में पूरा ड्राइंग करोगे क्योंकि ये दोनों बिल्कुल कॉर्नर पे हैं, तो आप ए और सी के बीच में अगर ड्राइंग करते हो, एक पॉइंट ऊपर मान लो बी और एक पॉइंट नीचे मान लो डी, इस तरीके से। अब आप देखो ए और डी के बीच में फोर ओम है, ए और डी के बीच में यहाँ पे फोर ओम अगर आप बना सकते हो ऐसे बना दो। ऐसे ही ए और बी के बीच में ये वाला फोर ओम है, ए और बी के बीच में ये वाला फोर ओम हम बना सकते हैं कुछ इस तरीके से। फिर उसके बाद अगर आप ध्यान से आओगे, डी और बी के बीच में ये वाला टू ओम है, मतलब डी और बी के बीच में ये वाला टू ओम है। उसके बाद देखोगे ये बी और सी के बीच में फोर ओम है, तो ये वाला फोर ओम अगर हम ध्यान से देखें ये बी और सी के बीच में है। बचा कौन सा हमारा, हमारा डी और सी के बीच में बच गया, यानी कि ये वाला रेजिस्टेंस, ये भी मेरा फोर ओम है, ये भी मेरा फोर ओम है। क्या यही सर्किट बन गया? कहने का मतलब है ये व्हीटस्टोन ब्रिज है, ये जो टू ओम वाला है यानी कि ये वाला जो रेजिस्टेंस होता है वो एलिमिनेट कर सकते हो। अगर आप इसका रेशियो इससे ले लो, इसका रेशियो इससे ले लो, या फिर इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो आप देख सकते हो और इन दोनों का रेशियो देख सकते हो। ऐसे क्वेश्चन में, ऐसे क्वेश्चन में अगर इनका रेशियो बराबर आ जाए, this divided by this is same as this divided by this, तो आप इसको हटा सकते हो, पर रेशियो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे तो रेशियो सेम आ रहा है, ठीक है ना, यहाँ पे तो रेशियो सेम आ रहा है, कहने का मतलब है आप कह सकते हो कि इसको हम हटा सकते हैं। तो ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, इनका सीरीज आ जाएगा एट ओम और इन दोनों का सीरीज कितना आ जाएगा एट ओम, और उसके बाद आपस में पैरेलल में, और एट और एट का पैरेलल कितना हो जाएगा हमारा, आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा ओवरऑल, ये आ जाएगा फिर से फोर ओम। फिर से देखो इसको हमने हटाया, एलिमिनेट किया, क्यों? क्योंकि यहाँ से दिख रहा है ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज है, इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे बराबर है, ये four in four by four one, four by four one, तो यहाँ से इसको हटा सकते हो। अगर आप इसको एलिमिनेट करोगे, अगर आप यहाँ से इसको मिटा दोगे, यहाँ से हटा दोगे, तो फोर और फोर सीरीज में, फोर और सीरीज, फोर सीरीज में ऊपर एट आ गया, नीचे एट आ गया, ठीक है ना, ऊपर एट आ गया हमारा और नीचे भी हमारा ये और ये एट आ गया, ये और ये एट आ गया, और उसके बाद उनका पैरेलल ले लोगे तो आर इक्विवेलेंट फोर आ गया। बैटरी है फोर्टी वोल्ट की, तो करंट कितना आ जाएगा, टोटल वोल्टेज जो भी है डिवाइडेड बाय आर इक्विवेलेंट, तो टोटल वोल्टेज है फोर्टी और आर इक्विवेलेंट है फोर, यानी कि ये आ जाएगा टेन एम्पियर। कितना आ जाएगा यहाँ से आंसर हमारा टेन एम्पियर, ये फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। इस तरीके से हम कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। ये भी क्वेश्चन अच्छा है, बिल्कुल वैसा ही है जैसा भी पीछे किया है। पहले आप चेक करो क्या यह बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज बन रहा है। रेशियो देखो ध्यान से, क्या बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन है। आप देख सकते हो मैंने क्या था कि इसका रेशियो है ना, यानी कि दिस डिवाइडेड बाय this कितना आ रहा है, twenty by ten is same as twelve by six. क्या सही है? Twenty by ten, twelve by six सही है ना, क्योंकि ट्वेंटी बाई टेन हो जाएगा टू और ट्वेल्व बाई सिक्स भी कितना हो जाएगा टू। तो आप यहाँ से फिफ्टीन वाले को हटा सकते हो, इसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो, ठीक है ना। यानी कि अगर मैं सर्किट को दोबारा से बनाऊं, यहाँ से हम इस पॉइंट को ए बोल रहे हैं, इसको बी बोल रहे हैं, तो यानी कि इस पॉइंट को कुछ नाम दे देते हैं सी और इस पॉइंट को मैं नाम दे देता हूँ डी। तो हमें सी और बी के बीच में अगर बनाना है सर्किट, तो एक पॉइंट ऊपर कंसीडर कर लिया हमने ए और नीचे एक पॉइंट कंसीडर कर लिया डी। तो हम यहाँ से ए और डी वाला नहीं बनाएंगे, बाकी सारे बनाएंगे। सी और ए के बीच में हमें पता है कितना है, टेन ओम है। ए और बी के बीच में हमें पता है कितना है, ट्वेंटी ओम है। इसके बीच में कितना है, ट्वेंटी ओम है। सी और डी के बीच में अगर आप ध्यान से देखोगे, सी और डी के बीच में कितना है, सिक्स ओम है। और ये वाला हमें कितना पता है, ट्वेल्व ओम है। ऐसे ही है ना हमारा सर्किट, देखो ध्यान से, इसी तरीके का सर्किट है ना। और हमें पता है यहाँ से जो बैटरी है वो कितने वोल्ट की यहाँ पे लगाई गई है, फिफ्टीन वोल्ट की। यही सर्किट बन गया ना मेरा। अब आपको क्या चाहिए बताओ, आपको पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए ए और बी के बीच में, इन दोनों के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, यानी कि इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल होगा। तो आप देख सकते हो अगर ये 15 वोल्ट है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव है, मान लेता हूँ इसका पॉजिटिव टर्मिनल 15 पे है, तो मैं बोल देता हूँ ये 15 वोल्ट हो गया। और ये पॉइंट कितना हो जाएगा, अगर ये 15 वोल्ट है तो ये वाला हो जाएगा आपका 0 वोल्ट, यानी कि ये पॉइंट मेरा 0 वोल्ट पे है। तो आप इन दोनों पे देखो पोटेंशियल डिफरेंस, ये सीरीज में 10 और 20 सीरीज में, आप इसको ऐसे समझो 10 और 20 यहाँ पे सीरीज में है या है नहीं है, ऊपर वाले दोनों देखो, नीचे वाले भी हैं पर ये दोनों भी तो सीरीज में है, यानी कि एक 10 ओम है और एक 20 ओम है, है ना। और इन पे जो पोटेंशियल डिफरेंस है एक तरीके से 15 वोल्ट का है। आप ऐसे देखो, मैंने सिर्फ इसको बना के दिखाया ऊपर वाले को, ऐसे अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो आप सिंपली ऐसे देख लो कि यहाँ पे 15 वोल्ट है और यहाँ पे 0 वोल्ट है, है या नहीं। ऊपर वाले को ध्यान से देखो, यहाँ पे 15 है या 0 है। तो आपको याद है पोटेंशियल डिवाइडर का काम करता है सीरीज कनेक्शन। अगर आपको इसका पोटेंशियल निकालना है, मान लो ये V1 है, ये V2 है, V2 निकालने का तरीका क्या था यहाँ पे, total potential by total resistance into जो जिस पे आपको पोटेंशियल निकालना है वो वाला रेजिस्टेंस, यानी कि टोटल पोटेंशियल यहाँ पे है कितना, 15 वोल्ट डिवाइड बाय टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया, 10 प्लस ट्वेंटी थर्टी, और इस पे हमें वोल्टेज निकालनी है तो इंटू ट्वेंटी, ठीक है। ये जीरो से जीरो कट गया और ये कितना आ जाएगा आपका 10 वोल्ट आ जाएगा, यानी कि इस पे जो पोटेंशियल डिफरेंस आएगा वो कितना आ जाएगा आपका टेन वोल्ट आ जाएगा। ओके, क्लियर है? यहाँ पे इस पे पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है, आप इन दोनों को सीरीज में देख सकते हो और दोनों पे मिला के 15 वोल्ट आ रहा है, इन दोनों पे भी मिला के 15 आ रहा है, ठीक है ना, इन दोनों पे मिला के 15 आ रहा है। यहाँ पे भी वही पोटेंशियल आता है 10 वोल्ट, क्योंकि ये दोनों सेम पोटेंशियल पे होते हैं बैलेंस व्हीटस्टोन में। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें 15 वोल्ट है तो मैंने सर्किट बनाया और यहाँ पे वोल्टेज डिवाइडर लगाया। अगर आपको इसकी वोल्टेज निकालनी है तो टोटल वोल्टेज यानी कि 15 माइनस जीरो, 15 हो गया ना, 15 डिवाइडेड बाय टोटल रेजिस्टेंस मतलब इन दोनों का सम इनटू इसका रेजिस्टेंस यानी कि R2। अगर आप इस पे निकालना चाहते थे तो 10 मल्टीप्लाई करते तो 5 वोल्ट आ जाता। ठीक है, करके देख सकते हो ये वाला, इसका आंसर क्लियर है। इस तरीके से क्वेश्चन हो जाएगा, ये एग्जाम में आएगा, क्या हम इसको कर लेंगे, क्या आपने कर लिया था, क्या आपने वीडियो को पोस्ट किया था, खुद ट्राई किया था एक बार, करना चाहिए, बनता है भैया, एक दो बार ट्राई करोगे नहीं तो फिर आगे कैसे सीखोगे। कभी तो हमें मेहनत करनी पड़ेगी ना, मेहनत का तो कोई भी सब्स्टिट्यूट नहीं है। ओके, इन क्वेश्चंस को एटलीस्ट हमारे बेसिक्स के लिए रखो, ये ऐसे ही होते हैं, इनको हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हॉरिजॉन्टल एक्सटेंशन, यानी कि एक्सटेंशन ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज है। डब्ल्यूएसबी का मतलब व्हीटस्टोन ब्रिज का एक्सटेंशन, मतलब कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा सर्किट हो गया, ये भी व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा ही है। अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे इसका रेशियो इससे देख लो और इसका रेशियो इससे देख लो, सेम है, है या नहीं है, है ना, इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे सेम है, यानी कि आप इसको यहाँ से रिमूव कर सकते हो। ऐसे ही इन दोनों का रेशियो देख लो, इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे सेम है, इसको भी रिमूव कर सकते हो, इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे सेम है, इसको आप रिमूव कर सकते हो, यानी कि ये बीच वाले सारे रिमूव किए जा सकते हैं। तो मतलब ये सर्किट अगर आप रीड्रॉ करोगे तो यहाँ पे ऊपर वाले सारे सीरीज में बन जाएँगे, तीनों कैसे बन जाएँगे, सीरीज में बन जाएँगे ना, यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये सीरीज में बढ़ जाएँगे और इसका रिजल्टेंट आ जाएगा, ऊपर आएगा R plus R plus R, नीचे R plus R plus R, तो ऊपर आ गया हमारा थ्री आर और नीचे भी कितना आ गया अगर हम ध्यान से देखेंगे थ्री आर, और ये दोनों आपस में पैरेलल में हो जाएँगे तो आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा यहाँ से three R divided by two, यहाँ से आर इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा three R divided by two. तो इसको हम एक्सटेंशन ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज कह सकते हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा ही है ये, बट आप देख सकते हो व्हीटस्टोन ब्रिज यहीं खत्म हो जाता है, इसके बाद फिर है, फिर है, मतलब एक बार इन दोनों में इन दोनों के साथ लगा दो, फिर इन दोनों का इन दोनों के साथ, फिर इन दोनों का इन दोनों के साथ, ये तीनों रिमूव हो जाएँगे। कहने का मतलब है अगर आपका यहाँ कोई पोटेंशियल है we zero, ठीक है ना, अगर ये पॉइंट ए है तो यहाँ का पोटेंशियल भी ए होगा, ये बी है तो इसका भी बी होगा, ये सी है तो इसका भी सी होगा, ठीक है ना, क्योंकि जितना ड्रॉप इसके अक्रॉस आएगा उतना इसके अक्रॉस आएगा बाय सिमेट्री, जितना इसके अक्रॉस आएगा उतना इसके अक्रॉस आएगा, जितना इसके अक्रॉस आएगा उतना इसके अक्रॉस आएगा, यानी कि ये दोनों सेम पोटेंशियल पे होंगे इसलिए इसको हटा सकते हो, ये दोनों भी सेम पोटेंशियल पे होंगे इसलिए इसको हटा सकते हो।
ऐसे ही वर्टिकल एक्सटेंशन है, जैसे वो डायग्राम था, यहाँ पे इसका वर्टिकल एक्सटेंशन इन्होंने बनाया है। यहाँ पे बस क्या कर सकते हैं, किसको हटा सकते हैं, आप समझ रहे हो? अब आप इसका रेशियो इससे देख लो और इसका रेशियो इससे देख लो, बराबर है। आप इसको रिमूव कर सकते हो, इसको रिमूव कर दो यहाँ से। उसी हिसाब से इसका रेशियो इससे बराबर, इसका रेशियो इससे बराबर, इसको रिमूव कर दो, ठीक है ना? सारे रेजिस्टेंस सेम है। फिर ऐसे ही इसको रिमूव कर दो, तो ये मेरा कैसा बन जाएगा, वर्टिकल एक्सटेंशन, यानी कि ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, फिर सारे पैरेलल में। मतलब अगर आप इस सर्किट को रीड्रॉ करोगे तो यहाँ पे सर्किट कुछ इस तरीके से बन जाएगा। यहाँ पे ऊपर वाले दो सीरीज में हो जाएँगे, ठीक है ना। सर्किट को अगर हम दिखाएँ ऐसे बना देते हैं, नीचे वाले दोनों सीरीज में हो गए, ठीक है ना, ये दोनों सीरीज में, ये दोनों सीरीज में, यानी कि ये ऐसे आ गया और ये भी मेरा ऐसे आ गया, और सारे रेजिस्टेंस सेम है, आर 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 आर, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, इस तरीके का सर्किट है, ठीक है ना। Two R two R two R two R, और ये सारे कैसे हैं, पैरेलल में, तो ये हो गया two R two R two R two R, तो two R divided by four, यानी कि जो मेरा आर इक्विवेलेंट आ गया two R divided by four, यानी कि आर बाय टू आ गया। कितना आ गया यहाँ से बोलो, आर बाय टू आ गया। क्लियर है, समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से। यहाँ से हम लोग आराम से देख सकते हैं इस तरीके के दो क्वेश्चंस जो मैंने बताए हैं, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगर आपको इसका मेथड पता है तो एग्जाम में टाइम नहीं बर्बाद होगा, आप जल्दी कर लोगे। इस क्वेश्चन को देख लो या इस क्वेश्चन को देख लो, मुश्किल से इनको करने में 40 सेकंड्स लगते हैं, 30-40 सेकंड। और अगर आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो गई है तो आप तो इसको देख के इसका आंसर बता दोगे जल्दी से कि sir two R two R two R two R, तो टू आर बाय फोर यानी कि आर बाई टू, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से 5-10 सेकंड में भी ऐसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। कितना टाइम बचता है ऐसे क्वेश्चंस में अगर आपकी टेक्निक सही है, आपको सही तरीका इसको करने का आता है, वो जरूरी भी है, ठीक है। यहाँ पे calculate the equivalent resistance between A and B, क्या आप, आप कर सकते हो? ये बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन है। क्या ए और बी के बीच में आप इक्विवेलेंट निकाल सकते हो? आसान है ना। इसमें से इसको रिमूव कर दो और इसको रिमूव कर दो, तो कितना आ जाएगा ऊपर से three R three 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 three, कितना आ गया ऊपर से नाइन, और नीचे से भी कितना आ गया नाइन। समझ में आ रहा है? आर इक्विवेलेंट लिख दूं डायरेक्टली, ऊपर से इन तीनों का रिजल्टेंट नाइन, क्योंकि ये सीरीज में हो जाएँगे, और इसका भी नाइन, तो आर इक्विवेलेंट आ जाएगा नाइन बाई टू यानी कि फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, समझ में आ गया अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो। In the given circuit diagram a wire is joining points B and D, the current in this wire, B और डी में एक वायर लगी है, कोई रेजिस्टेंस नहीं है। बी और डी में हमने क्या लगाई है, अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ पे हमने एक वायर लगाया है, ये कोई रेजिस्टेंस नहीं है और ये कोई व्हीटस्टोन ब्रिज नहीं दिख रहा आपको, दिख रहा है, लग रहा है देख व्हीटस्टोन ब्रिज देखने में, बट इनका रेशियो बराबर नहीं है ना। ये वन इस टू फोर है, ये थ्री, ये टू इस टू थ्री है, ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज नहीं है। और यहाँ पे एक वायर लगाया है और पूछा वायर से कितना करंट जाएगा।
तो इस क्वेश्चन को करने का तरीका ये होता है, आप इस सर्किट को एक बार रीड्रॉ करो। आप यहाँ पॉइंट लो ए और ये लो सी, और अगर आप ध्यान से देखो बी और डी, अगर हम ध्यान से देखेंगे ये एक वायर से कनेक्टेड है, बी और डी एक ही वायर से कनेक्टेड है, तो आप इन दोनों को ध्यान से देखो, ये दोनों को मैं बी और डी को ऐसे मैच कर सकता हूँ, मतलब ये एक ही पॉइंट बन गया, ठीक है। तो आप कह सकते हो वन ओम और फोर ओम आपस में पैरेलल में है और ये दोनों आपस में पैरेलल में है और बाद में ये आपस में सीरीज में है। कहने का मतलब है अगर आप इस सर्किट को रीड्रॉ करोगे तो आप देख सकते हो ये वाला वन ओम है, नी, ये नीचे वाला रेजिस्टेंस आप बना सकते हो फोर ओम है, उसके बाद ये वायर ऐसे बना दी मैंने, है ना, इस तरीके से दिखा दिया, इसको ऐसे दबा दिया और बाद में वो दोनों हमारे पैरेलल में है, यानी कि टू ओम, और अगर हम ध्यान से देखेंगे ये वाला रेजिस्टेंस कितना है थ्री ओम, ये इस तरीके से कनेक्टेड है। ओके, क्या आप मुझे बता सकते हो यहाँ पे टोटल करंट कैसे जाएगा, टोटल करंट होगा कितना? टोटल करंट आप आराम से निकाल सकते हो, वन और फोर पैरेलल में, टू और थ्री पैरेलल में, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा जल्दी से बोलो। यहाँ पे आर इक्विवेलेंट निकाल लो, एक काम करो आर इक्विवेलेंट निकाल लोगे, वन और फोर का कितना आ जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे, ये आ जाएगा one into four divided by one plus four, है ना। पहले आप इन दोनों का देख लो, इन दोनों का इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, इन दोनों का इक्विवेलेंट आ जाएगा one into four divided by one plus four, यानी कि फोर बाय फाइव। ऐसे इन दोनों का इक्विवेलेंट देखो, इन दोनों का इक्विवेलेंट कितना आएगा, two into three divided by two plus three, यानी कि सिक्स बाय फाइव। और उसके बाद ये आपस में सीरीज में इन दोनों को ऐड कर दो तो यहाँ से आ जाएगा four by five plus six by five, यानी कि टेन बाय फाइव, यानी कि टू ओम। कितना आ जाएगा यहाँ से, ये टू ओम आ जाएगा। यहाँ से ये आंसर आ गया हमारा टू ओम, ठीक है। और अब आप टोटल करंट निकाल लो यहाँ से, आई नेट, नेट करंट आ जाएगा। टोटल वोल्टेज कितनी है मेरी ट्वेंटी, ठीक है ना, टोटल वोल्टेज है ट्वेंटी, टोटल रेजिस्टेंस है टू, यानी कि टेन एम्पेयर टोटल करंट आ जाएगा। अब टेन एम्पेयर हमारा टोटल करंट हो गया। इसके बाद क्या करें, यहाँ तक का अगर आपको सफर समझ में आ गया, इसके बाद सोचो, हमें पता है टोटल करंट कितना आया है, कितना एंटर कर रहा है बोलो, टेन एम्पेयर। ऐसी तो हो रहा है ना, टोटल करंट कितना चल रहा है टेन एम्पेयर, वापस भी कितना आएगा टोटल करंट, यहाँ से टेन एम्पेयर वापस आएगा। अब ये टेन एम्पेयर यहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, तो मैं यहाँ दिखा सकता हूँ। और आपको पता है वोल्टेज डिवाइडर, करंट डिवाइडर मैंने बताया है, जब सर्किट पैरेलल होता है तो ये करंट डिवाइडर होता है। आपको इस पे और इस पे करंट निकालना है, वन ओम पे कितना करंट आएगा कैसे निकालेंगे, याद है इस वन ओम पे वाले पे करंट कैसे निकालेंगे, टोटल करंट मेरा टेन हो गया है ना, टोटल करंट मेरा टेन हो गया, तो क्या करते थे, अगर इस पे करंट निकालना है तो टोटल करंट में this multiply divided by total resistance, यानी कि अगर आपको इस पे करंट निकालना है, क्या तरीका था, अगर आप इसको बोल रहे हो I one और इसको बोल रहे हो नीचे आई टू तो याद है ना I one निकालने का तरीका क्या था? टोटल करंट है ना? मल्टीप्लाई बाय सामने वाला resistance divided by total resistance. तो अगर आप इसको यूज करोगे टेन इंटू फोर यानी कि ten into four divided by ten plus sorry four plus one five, ये कितना आ जाएगा आपका एट एम्पियर। तो ऊपर वाले पे कितना करंट आ जाएगा एट एम्पियर, तो बचा कितना नीचे टू एम्पियर। तो यहाँ से जाएगा एट एम्पियर और नीचे से जाएगा कितना टू एम्पियर। समझ में आ रहा है? यहाँ से ऊपर जाएगा आपका एट एम्पियर और नीचे जाएगा टू एम्पियर, और दोनों ऐड होके यहाँ से फिर से कितना बना देंगे टेन एम्पियर। कितना बना देंगे यहाँ से टेन एम्पियर। अगर यहाँ पे फिर टेन एम्पियर आ गया, अब आप यहाँ दोबारा से लगाओ, यहाँ पे कितना करंट आएगा, यहाँ पे कितना करंट आएगा, मान लेते हैं I three है और यहाँ पे कितना करंट है आई फोर। I three कितना हो जाएगा, जल्दी से देखो, टोटल करंट है मेरा टेन मल्टीप्लाई बाय सामने वाला रेजिस्टेंस, करंट इस पे निकालना है तो रेजिस्टेंस ये मल्टीप्लाई करना है, into three divided by two plus three यानी कि फाइव। यहाँ आ गया आपका सिक्स एम्पियर और यहाँ पे बचा कितना फोर एम्पियर, क्योंकि ऊपर सिक्स जा रहा है तो नीचे फोर। इससे फायदा क्या हुआ, इससे हमें फायदा क्या हुआ हम इस सर्किट में देख सकते हैं। इसका फायदा इस सर्किट में नजर आएगा। हमें पता है यहाँ पे टेन एम्पियर था और हमें पता है यहाँ पे कितना था एट एम्पियर, और हम जानते हैं यहाँ पे कितना था टू एम्पियर, हमें पता है यहाँ पे कितना है सिक्स एम्पियर और हमें पता है यहाँ पे कितना है फोर एम्पियर, यहाँ पे कितना है फोर एम्पियर। अब आप खुद सोचो इस वायर से कितना करंट जाना चाहिए। अब आपके सामने है, जंक्शन रूल लगा दो, देखो इस जंक्शन पे कितना करंट एंटर कर रहा है एट एम्पियर और कितना लीव कर रहा है सिक्स, है ना, एंटर कितना कर रहा है एट और यहाँ से कितना लीव कर रहा है सिक्स, तो यहाँ से नीचे कितना जाएगा टू एम्पियर। तो बी से डी कितना करंट जाएगा टू एम्पियर। आगे समझ में इसका आंसर। यहाँ करना क्या पड़ा है हम लोगों को, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ी है। मेहनत किस चीज में करनी पड़ी है, क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम हमें ये पता होना चाहिए यहाँ कितना करंट है, यहाँ कितना करंट है, यहाँ कितना करंट है, यहाँ कितना करंट है। इसके लिए इस क्वेश्चन में इसको सिंप्लीफाई करना जरूरी है। सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने इन दोनों को पैरेलल में लिया, इन दोनों को पैरेलल में लिया, क्वेश्चन में इसका रिजल्टेंट निकाल लिया। ये दोनों मेरे पैरेलल में है फोर बाय फाइव, ये दोनों मेरे पैरेलल में है सिक्स बाय फोर, ऐड करो टू टू ओम आ गया, टोटल रेजिस्टेंस टू ओम आ गया, तो सर्किट का टोटल करंट टेन एम्पियर आ गया, ट्वेंटी बाई टू करके टेन एम्पियर आ गया। अब यहाँ से टेन एम्पियर एंटर कर रहा है तो ऊपर होगा एट और नीचे होगा टू। कैसे निकाला मैंने ऊपर एट होगा, इस वाले फॉर्मूले से, करंट डिवाइडर से, ठीक है ना। इसका करंट निकालना है तो इसका resistance into total current divided by total resistance, और इसका अगर आपको करंट निकालना है तो ऑब्वियसली ऊपर वाला पता चल गया तो नीचे वाला तो पता चल ही जाएगा। ये टेन है, ऊपर वाला एट है तो नीचे वाला टू होगा। और अब यही करंट नीचे उतर के आएगा, यहाँ पे कितना जाएगा, यहाँ कितना जाएगा, दोबारा से करंट डिवाइडर से निकाला और फिर फाइनल सर्किट में डाल दिया। अब आपको पता है यहाँ से टेन एंटर किया, ऊपर एट गया, नीचे टू, और ये मेरा जंक्शन आ गया। यहाँ से सिक्स आगे जा रहा है तो नीचे कितना जाना चाहिए टू। ये सिक्स मैंने यहाँ से निकाला था कि यहाँ से इस पे सिक्स होना चाहिए, तो कितना करंट आ जाएगा बी से डी टू एम्पियर आ जाएगा।
ठीक है, ये अच्छा क्वेश्चन है। हाँ, थोड़ा सा तरीका इसका याद रखना चाहिए हमें, इसके स्टेप याद होने चाहिए। इसमें स्टेप यही है, अगर हम स्टेप वाइज करें कि इसको करने का जो तरीका है इस तरीके से कोई हमें वायर दे दे और उससे करंट पूछ ले, तो आप पहले सर्किट में क्या करोगे, आप आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करो। ठीक है ना, आपको पहला स्टेप क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करना पड़ेगा। सेकंड आपको करंट निकालना पड़ेगा, V total divided by R equivalent करके निकालना पड़ेगा। ठीक है ना, और थर्ड स्टेप में आपको क्या करना है, करंट थ्रू ईच रेजिस्टर हमें निकालना है। अगर हमने ये निकाल लिया, ये तीन चीजें कर ली तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ठीक है ना, ये तीन चीजें हमें करनी है इस मेथड में। पहले मैंने आर इक्विवेलेंट निकाला है, फिर आई नेट निकाला है, फिर हर रेजिस्टर से कितना करंट जाएगा वो कैलकुलेट करा है करंट डिवाइडर यूज करके, फिर इसका आंसर आराम से आ जाएगा। ठीक है ना, बी से डी टू एम्पियर जाएगा। Now next thing is metre bridge. ये ना एप्लीकेशन है व्हीटस्टोन ब्रिज का, यानी कि व्हीटस्टोन ब्रिज से ही निकल के बाहर आया है। इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं मीटर ब्रिज। वैसे ना इसका मेन एप्लीकेशन हमारे प्रैक्टिकल्स नॉलेज में होता है, जहां हम कोई अननोन रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करते हैं। हमें लैब में कोई रेजिस्टेंस मिल गया या कोई वायर मिल गई जिसका रेजिस्टेंस हम जानना चाहते हैं, तो वो हम इस मीटर ब्रिज की हेल्प से निकाल सकते हैं। किसी अननोन रेजिस्टर का रेजिस्टेंस या किसी वायर का रेजिस्टेंस हमें अगर पता करना है, किसी भी मटेरियल का रेजिस्टेंस पता करना है, मीटर ब्रिज बहुत ज़्यादा हमारे लिए यूजफुल हो सकता है। और ये काम किस पे करता है, ये फंक्शन जो करता है, इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो मीटर ब्रिज है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, ये किस पे काम करता है, it is based on the principle of Wheatstone bridge. ठीक है ना, ये व्हीटस्टोन ब्रिज के प्रिंसिपल पे ही काम करता है। It is used to find out unknown resistance of wire. ठीक है, अब इसका नाम मीटर ब्रिज इसलिए पड़ा था क्योंकि यहाँ पे हम एक वायर यूज करते थे जिसकी लेंथ वन मीटर की होती थी, जिसके नीचे एक स्केल लगाते थे। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं वायर को यहाँ पे दिखा देता हूँ, येलो कलर से एक वायर को शो कर देता हूँ। तो मैं यहाँ एक वायर शो कर देता हूँ, थोड़ी सी मोटी दिखा देता हूँ। ये मेरी वायर है जो मैं येलो कलर से दिखा रहा हूँ, ये वन मीटर लेंथ की होती थी। ठीक है ना, अब जरूरी नहीं है क्वेश्चन में इसकी लेंथ बदल भी सकता है, बट इसका नाम मीटर ब्रिज यहीं से पड़ा था क्योंकि इसकी लेंथ वन मीटर थी, इसलिए मीटर ब्रिज। हंड्रेड सेंटीमीटर या वन मीटर की वायर होती थी। और क्या कंपोनेंट्स है, आपको यहाँ पे एक वायर नजर आ रही है, यहाँ पे आप इसको कनेक्ट कर रहे हो किसी कॉपर से, है ना। ये अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ पे एक मटेरियल होता है, आप ये कॉपर का ले सकते हो, इस तरीके से आप कंसीडर कर सकते हो, ये कॉपर का होता है यानी कंडक्टिंग, ठीक है ना। ज़्यादा एरिया की एक यहाँ पे आपको कॉपर की प्लेट सी नज़र आ सकती है, इस तरीके से एजेस नज़र आ सकती हैं, ये कॉपर की है। यहाँ भी आप ध्यान से देखोगे ये कॉपर की है, यहाँ भी इस तरीके से ये कनेक्टेड है, ठीक है ना। ये कॉपर की शीट टाइप होती है जिसका रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, उसको आप यहाँ पे कनेक्ट करते हो। इसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम इन दोनों पॉइंट्स के बीच में, ये कंडक्टिंग है, ये सारा पोर्शन कंडक्टिंग है जो ऑरेंज कलर से बनाया है, नीचे मेरी वायर है, ठीक है ना। नीचे जो बनाई गई है वो हमारी क्या है, ये मेरी वायर है, ठीक है। और जनरली मैंने बोला था वन मीटर की होती है, बट इसकी लेंथ बदल भी सकती है, और इसके बाद अगर हम ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे आरबी मतलब एक रेजिस्टेंस बॉक्स है, जिसका रेजिस्टेंस आप जानते हो, इसलिए इसको नॉन रेजिस्टेंस भी कह सकते हो। तो आपके पास यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगाया जाता है लेफ़्ट साइड। आप ज़रूरी नहीं है लेफ़्ट लगाओ, आप इसको राइट भी लगा सकते हो। यानी कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है नॉन रेजिस्टेंस ठीक है ना? इसको हम क्या कहते हैं? नॉन रेजिस्टेंस यानी इसकी वैल्यू मैं जानता हूँ आरबी क्यों लिखा है? रेजिस्टेंस बॉक्स के लिए लिखा है। रेजिस्टेंस बॉक्स पर रेजिस्टेंस की वैल्यू लिखी होती है, इसलिए हम लोग इसको रेजिस्टेंस बॉक्स या नॉन रेजिस्टेंस कह रहे हैं। और फिर हमने क्या किया, इसको किसके बीच में लगाया है? यहाँ इन दोनों शीट के बीच में इस तरीके से एडजस्ट कर दिया। और राइट साइड हम क्या लगा रहे हैं? एक अननोन रेजिस्टेंस लगा रहे हैं। राइट साइड जो रेजिस्टेंस लगा रहे हैं, इसकी वैल्यू हम नहीं जानते। ये हमारा एक अननोन रेजिस्टेंस है जो हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है ना? अननोन रेजिस्टेंस मेथड क्या है? ये बिल्कुल हमारा व्हीटस्टोन ब्रिज की तरह है, क्योंकि जैसे मैं व्हीटस्टोन ब्रिज बनाऊँ तो अभी तक जो व्हीटस्टोन ब्रिज है उसमें ये पॉइंट ए और ये पॉइंट मैं आपको दिखा देता हूँ सी, यानी कि अगर हम ध्यान से देखें ये पॉइंट हो गया ए और दूसरा पॉइंट हमने कंसीडर कर लिया सी, और ए और सी पे हम क्या कर रहे हैं, एक बैटरी लगा रहे हैं। इस तरीके से हम यहाँ पे एक बैटरी कनेक्ट कर देते हैं ए और सी के बीच में। और अगर अब आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमें पता है जो रेजिस्टेंसेस होते हैं, यानी कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, ये वाला रेजिस्टेंस मेरा आरबी है, यानी कि नॉन रेजिस्टेंस है, इसकी वैल्यू मैं आर ले लेता हूँ, ये मेरा आर मेरा नॉन रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। ये वाला पॉइंट डी वाला पॉइंट आप यहाँ दिखा सकते हो, ठीक है। और एस को आप कहाँ शो कर सकते हो, यहाँ पे शो कर सकते हो, ये मेरा एस हो गया, ये मेरा अननोन रेजिस्टेंस हो गया एस, ठीक है ना। फिर से इसको ड्रॉ कर देते हैं, यहाँ पे मेरा जो अननोन रेजिस्टेंस है वो यहाँ पे दिखाया गया है, ये मेरा एस हो गया। अब नीचे दो रेजिस्टेंस और होने चाहिए ना व्हीटस्टोन ब्रिज में, यहाँ पे वो हमने वायर की फॉर्म में लिए है, हम यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगा रहे हैं। देखा जाए हम क्या कर रहे हैं, गैल्वेनोमीटर लगा रहे हैं यहाँ पे, और गैल्वेनोमीटर का काम क्या है, वो करंट को डिटेक्ट करेगा कितना करंट है। हम जीरो डिफ्लेक्शन ढूंढ रहे हैं, यहाँ पे हमने गैल्वेनोमीटर कनेक्ट किया है, इस तरीके से वायर लगा के गैल्वेनोमीटर डिटेक्ट लगाया है और इस वायर के ऊपर रन कर रहे हैं, ठीक है ना। नीचे हमने एक वायर लगाया है, उसके ऊपर क्या कर रहे हैं, रन कर रहे हैं, मतलब इस वायर के ऊपर पोटेंशियल ग्रेडियंट आ जाएगा, क्योंकि आप इसको एक बैटरी से लगा चुके हो, तो आप इस वायर के ऊपर आगे पीछे करोगे और कहीं ना कहीं अगर हम ध्यान से देखेंगे आपको यहाँ नल पॉइंट मिल जाएगा। We are searching for null point. Null point का मतलब है जहाँ जीरो डिफ्लेक्शन आ जाए, तो जहाँ गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन दिखा देगा, हमें बस वही पॉइंट चाहिए, हमें वो लेंथ चाहिए, इधर वाली और इधर वाली। अगर आपने देखा यहाँ से इसको जीरो बोल देते हैं और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा एक लेंथ आ गई एल, मतलब इस लेंथ पे यहाँ से ए से एल डिस्टेंस पे हमारा क्या आ गया है, जीरो डिफ्लेक्शन आ गया है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का रेजिस्टेंस कुछ हम मान लेंगे, इस रेजिस्टेंस को हम कुछ मान सकते हैं आर थ्री और इस रेजिस्टेंस को मैं नाम दे सकता हूँ आर फोर, यानी कि इतनी वायर का रेजिस्टेंस अब हमारा क्या बन जाएगा आर थ्री, और यहाँ वाली वायर का रेजिस्टेंस क्या बन जाएगा आर फोर. और क्योंकि डिफ्लेक्शन जीरो आ गया मतलब करंट जीरो है, तो हमें पता है इन दोनों का रेजिस्टेंस का रेशियो इनके बराबर होगा। आर थ्री की अगर हम बात करें, आर थ्री क्या होगा, जो भी वायर की डेंसिटी है इंटू लेंथ, L divided by area और आर फोर की अगर हम बात करें, ये हो जाएगा रो इंटू जो टोटल लेंथ थी, आपने यहाँ हंड्रेड सेंटीमीटर मानी है है ना? यहाँ हमने मीटर ब्रिज माना है तो आपने इसको हंड्रेड सेंटीमीटर माना है तो मैं यहाँ पे अभी लिख रहा हूँ hundred minus L divided by A. पर मैं आपको बता देता हूँ, ज़रूरी नहीं है ये टोटल लेंथ हंड्रेड हो, इसकी लेंथ कुछ और भी हो सकती है। ये मीटर ब्रिज है इसलिए हम इसको हंड्रेड कह रहे हैं, बट आपको ऐसे मीटर ब्रिज भी मिल जाएँगे जहाँ उसकी लेंथ हंड्रेड सेंटीमीटर नहीं होती, वन मीटर नहीं होती, बल्कि उससे कम या उससे ज़्यादा भी होती है। हो सकता है ये लंबाई टू हंड्रेड सेंटीमीटर हो तो आपको यहाँ एल और यहाँ टू हंड्रेड माइनस एल लिखना पड़ेगा। इसकी लंबाई अगर 50 सेंटीमीटर होगी, वन, अगर इसकी 50 सेंटीमीटर होगी तो आपको ये एल और यहाँ से 50 माइनस एल लेना पड़ेगा। अगर इसकी लेंथ 400 सेंटीमीटर होगी तो एल और 400 माइनस एल आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। ओके, तो ये मेरे रेजिस्टेंस आ गए। अब हमें पता है कि क्या कंडीशन होती है बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज की, इसका रेशियो इसके बराबर, इसका रेशियो इसके बराबर, या इन दोनों का रेशियो ले लो, इन दोनों के बराबर होगा। यानी कि मैं यहाँ से unknown resistance, sorry non resistance का अगर हम ध्यान से देखें रेशियो लूँगा, यानी कि R divided by unknown resistance, जिसको हम क्या लिख रहे हैं S, ये किसके बराबर होगा R three by R four, और इसको हम किसके इक्वल लिख सकते हैं R three by R four. आप इनका रेशियो लो, आर थ्री कितना है रो एल बाई ए और आर फोर कितना है rho into hundred minus L by A, यानी कि ए और रो हमें नहीं पता था और वो इक्वेशन में आ भी नहीं रहे, वो सिर्फ लेंथ के टर्म में आंसर आ रहा है। अब भाई आप एक्सपेरिमेंट के टाइम आप जानते होगे ये लेंथ कितनी है, इसके नीचे एक स्केल लगाया जाता है जिससे ये लेंथ पता चल जाती है। अगर आपको एल पता है तो आप यहाँ डाल दो, यहाँ डाल दो, और आपको आर पता है तो यहाँ से एस निकाल सकते हो, यानी कि यहाँ से आप आर बाई एस को लिख सकते हो L divided by hundred minus L, ठीक है ना। इस तरीके से आप ये कंडीशन लिख सकते हो। अगर आपको एल पता है तो आप एस कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ से इजीली। बस इतना याद रखना, यहाँ पे मैंने हंड्रेड लिखा है, यहाँ पे हंड्रेड का मतलब है लेंथ, जो भी मेरी मीटर ब्रिज की लेंथ है वो लिखी जाएगी। यानी कि आप इन जनरल, मैं आपको बता देता हूँ इन जनरल हमें क्या फॉर्मूला लिखना चाहिए, आर डिवाइडेड बाई एस किसके इक्वल होना चाहिए अगर हम ध्यान से देखेंगे, L divided by total length minus L, है ना। एल का मतलब हो जाएगा लेंथ ऑफ ब्रिज, जो भी हमें ब्रिज में वायर की लेंथ दे देगा, ठीक है ना, length of wire in bridge, ठीक है ना। कौन सी वायर की बात कर रहे हैं, जिसके ऊपर आप किसको ड्रॉ, किसको आगे पीछे कर रहे हो, जिसके ऊपर आप गैल्वेनोमीटर को आगे पीछे कर रहे हो, ठीक है ना। इसको हम कंसीडर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है ये बात। Okay, this is called metre bridge. इसी को हम क्या बोलते हैं, मीटर ब्रिज बोलते हैं। मीटर इसलिए बोला जाता था क्योंकि इसकी लेंथ वन मीटर होती थी, बट हर बार ये हो तो जरूरी नहीं है।
ओके, तो जस्ट ये कंडीशन याद रखें। यहाँ पे मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कंडीशन थोड़ी बहुत बदल भी सकती है, डिपेंड करता है क्वेश्चन में क्या वैल्यू दी है। आर बाई एस, इसको थोड़ा सा एस लिख देते हैं, ये थोड़ा सा ऐसे बन गया, ये एस है, ठीक है, L divided by hundred minus L. तो जैसे यहाँ एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कह रहा है the metre bridge wire A B shown in the figure is 50 centimetre long. When A D is 30 centimetre, no deflection occurs in the galvanometer, find R. तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन में यहाँ मीटर ब्रिज वायर जो हमें दी है वो एक मीटर की नहीं दी। मैंने आपको पहले ही वार्न किया था कि ऐसा सवाल हो सकता है जहाँ जरूरी नहीं है वायर हमेशा 100 सेंटीमीटर की दी जाए। वायर की लेंथ है उसके हाथ में है, वो कुछ भी ले सकता है भाई, क्वेश्चन में वो कुछ भी दे सकता है। तो हमें याद रखना है, हमें रटना नहीं है 100 माइनस एल एल, ये चीज नहीं रटनी है, हमें याद रखना है एल और कैपिटल एल माइनस एल, यानी कि total length of wire minus L. यहाँ पे ये चीज हमें याद रखनी है। जैसा कि डायग्राम में आपको बोला जा रहा है ए से लेके डी तक, यहाँ से आप देख सकते हैं ए से लेके डी तक की जो लंबाई है वो एल हम लोगों को 30 सेंटीमीटर दे दिया है और टोटल लंबाई 50 है। तो इसमें कोई दोहराई नहीं है कि यहाँ से यहाँ तक की लेंथ आप बता पाओगे, मुझे बता दोगे ना भाई। अगर ए से डी तक की 30 है और टोटल 50 है तो ये 20 सेंटीमीटर ही होगा। अब आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ से six by R thirty by twenty हो जाएगा, ईजिली यहाँ से निकाल सकते हो। सिक्स बाई are यहाँ पे किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ पे 30 डिवाइडेड बाई 20, तो यहाँ से 0 0 कट जाएगा। आर अगर आप निकाल रहे हो तो two into six divided by three आ जाएगा, यानी कि ये आ जाएगा आपका 4 ओम, ठीक है, ये आपका 4 ओम आ जाएगा। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो। इजी क्वेश्चन है, आराम से इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते थे, इसका आंसर 4 ओम आ गया। अगले सवाल पे आते हैं, 2020 में आया गया सवाल है। इस तरीके के सवालों को भी एक बार ध्यान से देखते हैं जहाँ डायग्राम नहीं दिया जाता। और मैंने देखा है मोस्टली बच्चे मीटर ब्रिज का सवाल वो गलत करते हैं जहाँ डायग्राम नहीं दिया जाता, इसलिए मैं यहाँ काफी क्वेश्चंस लेके आया हूँ आपके सामने मीटर ब्रिज के, जहाँ आपको रियलाइज करना होगा और जैसे ही क्वेश्चन समझे, जैसे ही उसको अपने आप, आप पढ़ लेते हैं, उसके बाद एक डायग्राम जरूर बनाना है। यहाँ पे नहीं दिया है ना तो आपको डायग्राम जरूर बनाना है, क्योंकि डायग्राम बनाए बिना अगर आप सॉल्व करते हैं तो चांसेस हैं, उम्मीद मैं ये करता हूँ कि आ, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों के चांसेस हैं कि आप गलत कर दोगे। सो पहले ना आप उसको एक इमेज की फॉर्म में उतार लो, डायग्राम बना दो, कोई दिक्कत नहीं है, 5 सेकंड 10 सेकंड एक्स्ट्रा लग जाएँगे, बट क्वेश्चन हमेशा सही होगा। बिना डायग्राम वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि वहां गलती होने के चांसेस हैं, हो सकता है हम लैंग्वेज गलत पढ़ लें और कुछ गलत कर दें, तो ध्यान से क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। क्वेश्चन में कहता है resistance wire connected in the left gap of a metre bridge balances are 10 ohm resistance in the right gap. यानी कि यहाँ पे मेरा जो मीटर ब्रिज है वहां पे हमें पता है यहाँ लेफ्ट गैप होता है, यहाँ पे लेफ्ट गैप में हम लोगों को क्या दिया गया है, resistance wire connected in the left gap. तो इसका रेजिस्टेंस नहीं पता, मैं आर लिख देता हूँ। और जो इसका राइट गैप होता था, है ना, मीटर ब्रिज में जो मेरा राइट गैप होता था यहाँ वाला, यानी कि मैं ऐसे कह सकता हूँ, मैं इसको व्हीटस्टोन ब्रिज की तरह ही बना देता हूँ, मैं बोल देता हूँ यहाँ आर है और राइट वाले में मुझे नहीं, राइट वाले में मुझे कितना दे रखा है, 10 ओम।
राइट वाले में टेन ओम दे रखा है, लेफ़्ट वाला अननोन हो गया। इसके बाद अगर हम ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे हम लोगों को बोला गया है divided the metre which wire in the ratio three ratio two, यानी कि जो वायर का रेशियो होता है वो यहाँ रेजिस्टेंस का होता है। यानी कि यहाँ पे जो लेंथ होगी एल होगी और यहाँ पे कितनी होगी आपको पता है, जो भी टोटल लेंथ है उसमें से माइनस एल, और ये हमें रेशियो दिया गया, उससे बोला ये वायर को इस रेशियो में डिवाइड करता है। तो जो वायर का रेशियो होता है ना बेटा, वही रेजिस्टेंस का रेशियो होता है, ये बात आप भूले ना। यहाँ और यहाँ जो वायर आती है, जो मीटर ब्रिज में हमारी वायर होती है, यहाँ और यहाँ, मतलब ये और ये, यहाँ जो लेंथ का रेशियो है वही रेजिस्टेंस का रेशियो है, ये हमने यहाँ पे देखा था, है ना। जो R three by R four था वही यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ थी, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ थी आर थ्री वाले की, वही है डिवाइडेड बाय are four की जगह हम यहाँ से लेके पी से लेके यहाँ से जो हमारा इस पॉइंट को अगर हमने पी माना है, पी से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है, जो लेंथ है, वो ले सकते हैं। यानी कि रेजिस्टेंस का रेशियो लेंथ के रेशियो के इक्वल ही आ रहा है, क्योंकि रेजिस्टेंस लेंथ के प्रोपोर्शनल होता है। यहाँ पे अगर लेंथ का रेशियो थ्री रेशियो टू है तो यहाँ रेजिस्टेंस भी यही होगा। मान लो एक रेजिस्टेंस थ्री एक्स है और दूसरा टू एक्स हमने मान लिया, तो ये लेंथ का रेशियो था, मैंने रेजिस्टेंस का रेशियो ले लिया यहाँ पे। ये अब हमारा क्वेश्चन बन गया। देखो अब ये डायग्राम बन गया, तो क्वेश्चन गलत होने के चांसेस अब यहाँ कम हो जाते हैं। तो सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे हम लोगों को क्या कर लेना चाहिए, यहाँ पे the length of the resistance wire is 1.5 metre, the length of one ohm of the resistance wire, ये हमें कैलकुलेट करनी है। तो एक काम करते हैं, यहाँ से सबसे पहले कोशिश करते हैं कि हमारा जो रेजिस्टेंस वायर है, यानी कि ये वाली वायर की बात कर रहा है, इसका रेजिस्टेंस कितना है, यानी कि मैं कैपिटल आर निकालने की कोशिश करता हूँ। हमें ये वाली लेंथ नहीं निकालनी है, मैं बताता हूँ यहाँ कंफ्यूजन क्या होती है बच्चों को क्वेश्चन में। यहाँ पे जब वो लेंथ ऑफ the wire ये बात करता है, हम लोगों को ऐसा लगता है कि शायद वो इस लेंथ की बात कर रहा है। ऐसा ही लगा कि आपको भी, आपको लगा ना इस वाली लेंथ की बात कर रहा है, पर इसकी बात नहीं कर रहा है। वो किसकी बात कर रहा है इस क्वेश्चन में, क्योंकि उसने जो यहाँ पे गैप में रेजिस्टेंस लगाया था ना, यहाँ कोई वायर लगाई थी, यहाँ पे कोई वायर लगा सकते हो, वायर के पास भी तो रेजिस्टेंस हो सकता है। इसका रेजिस्टेंस आ रहा है, वो इसकी लेंथ की बात कर रहा है। इसकी लेंथ हम लोगों को कितनी दी गई है, length of the wire is 1.5 metre, ये इसकी लेंथ दी गई है, इसकी लंबाई है। समझ में आ रहा है? इसको एल नॉट लिख देता हूं मैं, कंफ्यूज ना हो, इसको हम एल नॉट लिख देते हैं। इसकी वायर की लेंथ 1.5 दी है, तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले हम ये रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं। ये रेजिस्टेंस कैसे निकलेगा, हम इसको क्या लिख सकते हैं, आर डिवाइडेड बाई टेन, ये किसके बराबर हो जाएगा, थ्री डिवाइडेड बाई टू। तो यहां से आपका जो आर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, थर्टी डिवाइडेड बाई टू, और ये कितना आ जाएगा हमारा फिफ्टीन ओम। आर की वैल्यू आ गई फिफ्टीन ओम। देखो ध्यान से, आर की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टीन ओम। और हमें पता है ये फिफ्टीन ओम रेजिस्टेंस इसका है जिसकी लेंथ एल नॉट है। एल नॉट हमें पता है यहाँ क्वेश्चन में दिया गया है, एल नॉट हमें 1.5 मीटर यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, सो आप कह सकते हो जब मेरी लेंथ अगर हम ध्यान से देखेंगे 1.5 है तो रेजिस्टेंस कितना है, 1.5 लेंथ का रेजिस्टेंस 15 ओम है, यानी कि 15 ओम रेजिस्टेंस हमारा किसका है, 1.5 मीटर का। मैं ऐसे लिख देता हूं, when length is, ये यूनिटरी मेथड हो गया, when length, अगर हम लेंथ की बात करें जो मेरी लेंथ कितनी थी 1.5 मीटर। तो मेरा रेजिस्टेंस कितना था, अगर हम ध्यान से देखेंगे तो मेरा रेजिस्टेंस कितना था 15 ओम। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो 15 ओम रेजिस्टेंस के लिए लेंथ कितनी है मेरी 1.5 मीटर। तो अगर आपको 1 ओम के लिए चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, अगर आप 1 ओम रेजिस्टेंस की लेंथ देखना चाहते हो तो 15 से यहाँ डिवाइड करना पड़ेगा, यूनिटरी मेथड है, आप इसको 15 से डिवाइड करोगे तो यहाँ से आ जाएगा 0.1 मीटर। कितना आ जाएगा यहाँ से 0.1 मीटर। समझ में आ रहा है? अरे भाई 1.5 मीटर जो था वो 15 ओम के लिए था, यानी कि 15 ओम रेजिस्टेंस 1.5 मीटर लेंथ में होता है। तो वो पूछ रहा है 1 ओम रेजिस्टेंस के लिए क्या लेंथ लेनी पड़ेगी, तो 1 ओम के लिए आपको 15 से यहाँ डिवाइड करना पड़ेगा, 0.1 मीटर आ जाएगा, यानी कि जो इसका आंसर आएगा 0.1। क्या यही ऑप्शन 0.1 के बराबर है? 1 इंटू टेन की पावर माइनस वन, क्या इसी को 0.1 लिख सकते हैं हम? यही हो जाएगा ना, तो इसका फाइनल आंसर ये आएगा। 2020 में आया, अच्छा क्वेश्चन है ये। आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन को फिर से पढ़ें शुरू से। Unknown resistance R1 is connected in series with resistance 10 when the combination is connected to the left gap of a meter bridge. यानी कि यहाँ जो हमारा मीटर ब्रिज था, यहाँ पे हमने कॉम्बिनेशन लिया है। किसका कॉम्बिनेशन लिया है? R1 का। कैसा कॉम्बिनेशन लिया है बोलो? सीरीज रेजिस्टेंस 10 ओम के साथ, और लेफ्ट गैप में लगा दिया, यानी कि यहाँ जो रेजिस्टेंस बन गया वो R1 plus ten बन गया, बन गया। ये लेफ्ट गैप हो गया हमारा। राइट गैप में क्या रखा हम लोग ध्यान से देखेंगे, राइट गैप में हम लोगों ने क्या किया है, R2 is connected to the right gap, तो राइट गैप में हमने कुछ यहाँ पे R2 लगा दिया, ठीक है। Now balance point from the left end is at 50 centimetre. देखो इस क्वेश्चन में कहीं भी उसने टोटल लेंथ नहीं दी है, हमें दिया है क्या कितनी लेंथ है टोटल हमारी व्हीटस्टोन ब्रिज की, हमने बोला था वो कुछ भी हो सकती है, 100, 200, 300, बट नहीं दी जाए तो आप 100 ले सकते हो। क्वेश्चन में नहीं दी गई, यानी कि वो अज्यूम कर रहा है 100 है, यानी कि वो कहने की कोशिश कर रहा है कि अगर ये हमारा इस तरीके से कुछ मीटर ब्रिज है, जैसे कि हम बनाते हैं, ये हमारा कुछ मीटर ब्रिज बन गया, इसमें लेफ्ट में हम लोगों ने ये लगा दिया, कितना लगा दिया, आर वन प्लस टेन लगा दिया। राइट साइड जो हमने रेजिस्टेंस लगा दिया वो कितना लगा दिया, are to लगा दिया। अब इसकी अगर हम लेंथ की बात करें, यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमारी लेंथ है उसकी हमें परवाह करनी पड़ेगी, देखना पड़ेगा वो लेंथ कितनी है। ऑब्वियसली इस क्वेश्चन में नहीं दी गई है, है ना, इस क्वेश्चन में नहीं दी गई है तो हमें इसको 100 सेंटीमीटर मानना ही पड़ेगा। और अगर हम ध्यान से देखें, हमें बोल रहा है बैलेंस पॉइंट का आ रहा है। अगर आप गैल्वेनोमीटर के बैलेंस पॉइंट की बात करो तो यहाँ पे गैल्वेनोमीटर है और इसका बैलेंस पॉइंट आ रहा है कितने डिस्टेंस पे, 50 सेंटीमीटर, यही दिया ना। The balance point from the left end is 50 centimetre, यानी कि इससे 50 सेंटीमीटर आगे है, है ना, यानी कि ये डिस्टेंस 50 सेंटीमीटर हो गया। तो पता है अगर ये 50 है तो ये भी कितना होगा, 50 ही होगा, यानी कि ये दोनों डिस्टेंसेस सेम है, यानी कि ये दोनों रेजिस्टेंस सेम है तो ये दोनों भी सेम होंगे।
क्लियरली हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि भैया पहले वाले केस में, मतलब अब इस डायग्राम को मिटा देता हूँ, इससे ही दिखा देता हूँ। तो पहले वाले केस में इसका रेशियो इसका, इसका रेशियो इसका बराबर होगा, यानी R one plus ten by R two same as this divided by this, और क्योंकि ये दोनों लेंथ सेम है, यहाँ से मैं क्लियरली लिख सकता हूँ R one plus ten divided by R two वो किसके इक्वल होगा, फिफ्टी डिवाइडेड बाई फिफ्टी, दोनों लेंथ बराबर है यानी कि वन के, यानी कि मैं आर वन प्लस टेन को यहाँ से are to लिख सकता हूँ। ये मेरी पहली इक्वेशन बन गई, ठीक है। अब क्या करें, सेकंड केस में क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, अब वो बोल रहा है when ten ohm is removed, ten ohm को क्या कर रहा है, रिमूव कर रहा है, तो कितना रेजिस्टेंस बचा? अगर आपने यहाँ से टेन ओम को हटा दिया तो कितना रेजिस्टेंस बचा यहाँ पे बोलो, तो हमारा रेजिस्टेंस कितना बचेगा, यहाँ टेन ओम को हटा दिया तो आप बोलोगे सर यहाँ रेजिस्टेंस बचेगा आर, ठीक है ना। और उसके बाद अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ कितना रेजिस्टेंस है, यहाँ are to ही है, और फिर बैलेंस पॉइंट कितना आ रहा है, the balance point shifted to forty centimetre. अब आप खुद सोचो अगर बैलेंस पॉइंट इस पे, ये वायर को अगर मैं कुछ ए बी नाम दे देता हूँ, तो बैलेंस पॉइंट अगर मेरा 40 सेंटीमीटर पे आता है, ठीक है ना, अगर ये डिस्टेंस मेरा 40 सेंटीमीटर होता है तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 60 सेंटीमीटर हो जाएगा, हो जाएगा ना। यानी कि नेक्स्ट केस में सेकंड कंडीशन क्या हो गई यहाँ पे, सेकंड केस, ये तो मेरा फर्स्ट केस था जब हमने इसको सीरीज में लगाया था, सेकंड केस में अब हमने 10 को हटा दिया तो क्या आ जाएगा, R one divided by R two, और ये आ जाएगा 40 डिवाइडेड बाई 60, ठीक है ना। अब यहाँ पे सिर्फ आर वन है और यहाँ are to है, ये लेंथ मेरी 40 हो गई है तो ये 60 हो जाएगी, 40 क्वेश्चन में दी है और लेफ्ट हैंड से दी है, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा टू बाई थ्री, यानी कि यहाँ से आर वन को मैं लिख सकता हूँ two by three R two, ठीक है, या are to को क्या लिख सकता हूँ यहाँ से, are to को लिख सकता हूँ three R one by two. R two की वैल्यू क्यों निकाली है मैंने, क्योंकि मुझे क्वेश्चन में फाइनली are one पूछा है, इसलिए are to को एलिमिनेट कर देते हैं, are to को यहाँ पे डाल दो, are to को यहाँ पे डाल दो फर्स्ट इक्वेशन में, आंसर आ जाएगा। यानी कि इसी are to को कहाँ डाल दो, यहाँ पे डाल दो, तो कितना आ जाएगा आपका, सॉल्व करो यहाँ पे, यहाँ से आ जाएगा R one plus ten is equals to three R one by two. R one को राइट साइड ले जाऊँ, ten is equals to three R one by two minus R one, ये आ जाएगा मेरा R one by two, two को यहाँ मल्टीप्लाई करो, आर वन की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी, तो आर वन मेरा कितना आ गया ट्वेंटी ओम, ठीक है। वही बात है, क्वेश्चन को जितना आप केयरफुली पढ़ोगे, जितना ध्यान से पढ़ोगे, पेशेंट चाहिए, कई बार पेशेंस की भी जरूरत होती है सवालों को करने के लिए। आ, अब मैंने ये भी चीज़ नोटिस कर लिया है कि बच्चे इतने इंपेशेंट हो गए, उनको लगता है कि जो हमने क्लास में करा है वही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, है ना, वही हो गया ना, जो पढ़ाया वो आ गया, ऐसा लगता है, है ना। हंड्रेड परसेंट ऐसा कभी भी नहीं होता। कंसेप्ट जो पढ़ाया जाता है वो आता है, हमेशा एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं आता एग्जाम में। तो कई बार हम लोग ना इतने पैनिक हो जाते हैं, हम क्वेश्चन की लैंग्वेज नहीं पढ़ते। हमें बहुत ज़्यादा आदत क्या है कि हम लोगों ने चीज़ें समझी हैं पर क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं।
बहुत बार आप लोगों की ये स्ट्रेटेजी बन जाती है, आप क्लासरूम बहुत अच्छे से अटेंड करते हो, बहुत अच्छी बात है, आप पूरे पूरे लंबे लंबे लेक्चर्स अटेंड करते हो, पर क्वेश्चन नहीं पढ़ते हो। कई बार आप मैं आप लोग ये चीज़ नोटिस करोगे, आप खुद भी बिलीव करोगे, यही रीज़न है कि जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो नहीं होता और क्लासरूम में वही क्वेश्चन हो जाता है, क्योंकि हम क्वेश्चन पढ़ते नहीं हैं। हम कंसेप्ट समझते हैं, थ्योरी समझते हैं, बट जब हमारे सामने क्वेश्चन आता है तो हम इंटरप्रिटेट नहीं कर पाते क्वेश्चन में वो पूछना क्या चाहता है। और देखो इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जिसको वो इस्तेमाल कर रहा है तोड़ मरोड़ के हमारे खिलाफ, यहाँ पे कह सकता हूँ मैं काइंड ऑफ कि इस तरीके से हम लोग फंस जाते हैं। हम लोग कई बार नहीं समझ पाते वो क्वेश्चन का मतलब क्या बन रहा है। तो हमें यही करना है, जब आप सवाल सॉल्व कर रहे हो दिन में आज 20 या 30 या 40 या 50 जितने क्वेश्चन कर रहे हो, उनके क्वेश्चंस को जरूर पढ़ना है और डायग्राम बनाना है और क्वेश्चन तक पहुँचना है। सीधा सॉल्यूशन देख के करते रहोगे तो समझ में आएगा नहीं, या फिर मैंने अगर आपको बता दिया इस क्वेश्चन में ये दिया है तो वो भी आप कर लोगे, बट उसके लिए मुझे आपको समझाना पड़ेगा इस क्वेश्चन में ये दिया है वो दिया है, हो सकता है फिर आपसे क्वेश्चन हो जाए। पर यही तो समझदारी है कि आपको क्वेश्चन पढ़ के खुद आपके सामने वो इमेज आनी चाहिए कि हाँ क्वेश्चन में दिया क्या है, वो इंटरप्रिटेशन हमारे माइंड में खुद होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा देखना, स्क्रीन को आपने प्रोज करके अगर इसको सॉल्व किया और आंसर सही आया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया है लेक्चर खत्म होने के बाद क्वेश्चन को दोबारा पढ़ना है, ब्लैंक स्लाइड देखना, क्वेश्चन को पढ़ना, उसके बाद दोबारा से सॉल्व करना, ये आपको मेहनत करनी पड़ेगी, राइट। अगले क्वेश्चन में कहते हैं in a metre bridge the balancing length from the left end, the balancing length from the left end वो कितना दिया गया अगर हम ध्यान से देखेंगे 20 centimetre, value of unknown resistance, यानी कि उसने कहा एक स्टैंडर्ड मीटर ब्रिज है, स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस उसने बोला 1 ओम होता है इन द राइट गैप. कहने का मतलब है जैसे कि हम लोग यहाँ मीटर ब्रिज कंसीडर करते हैं, ठीक है ना, इस तरीके से मान लो हमने ये अपना मीटर ब्रिज बना लिया, let us से ये हमारा अब मीटर ब्रिज बनाना स्टार्ट कर दिया हमने, यहाँ पे हमारी कोई लेंथ लगी होती है, ठीक है, और यहाँ पे हम लोगों ने एक रेजिस्टेंस यहाँ पे है, एक रेजिस्टेंस यहाँ पे है। अब वो बोल रहा है in a metre bridge the balancing length from the left end, यहाँ से लेफ्ट एंड से बैलेंसिंग लेंथ कितनी आ रही है, इस पॉइंट को ए बोल दिया, इसको सी बोल दिया, ये लेफ्ट एंड हो गया, यहाँ से बैलेंसिंग लेंथ हम लोगों को कितनी मिल रही है 20 सेंटीमीटर, और मीटर ब्रिज में और कुछ नहीं दिया तो हम इस लेंथ को हम कितना ले लें फिर 80 सेंटीमीटर, मतलब मैं टोटल 100 सेंटीमीटर ले रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन में इसकी लेंथ नहीं दी है, ठीक है। और यहाँ पे बोल रहा है राइट एंड पे, राइट गैप पे 1 ओम रेजिस्टेंस है, यानी कि रेजिस्टेंस हमारा 1 ओम है और आपसे आर पूछ रहा है। क्या आपने इंटरप्रिटेट किया? क्या आप लोगों की इंटरप्रिटेशन यही थी इस क्वेश्चन के बारे में? रीड करते कि आप ये चीज समझ गए थे कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? समझ गए थे तो बहुत अच्छी बात है, तो, तो आराम से क्वेश्चन हो जाएँगे, नहीं समझे थे तो मेहनत करनी पड़ेगी। यहाँ पे क्या आएगा आप जल्दी से देखो, आर डिवाइडेड बाय वन, इसको इससे डिवाइड किया ट्वेंटी बाई एट्टी, ये किसके इक्वल आ जाएगा ट्वेंटी बाई एट्टी, डेसिमल से डेसिमल किया, आर आ गया मेरा वन बाई फोर, यानी कि हम इसको लिख सकते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव ओम। ये रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव ओम हो जाएगा, ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। In a meter bridge shown the resistance X has a negative temperature coefficient of resistance. हाँ, मजेदार क्वेश्चन है। देखो पहली लाइन में ही झटका लग जाएगा, अगर आप ये पहली बार कर रहे हो तो झटका खा सकते हो इस क्वेश्चन को पढ़ के कि ये क्या दे दिया इसने। यहाँ बोल रहा है in a meter bridge shown the resistance X has a negative temperature coefficient. ये जो एक्स है ना, इसका टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव है। इसका क्या मतलब होता है? नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट का मतलब क्या होता था? अल्फा नेगेटिव है। टेम्परेचर बढ़ाओ रेजिस्टेंस घट जाएगा, यानी कि टेम्परेचर बढ़ने से क्या होगा, इसका रेजिस्टेंस घट जाएगा। नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट का मतलब यही है, ठीक है ना। यहाँ पे जो लिखा है ना नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, मैं आपको बता देता हूँ, इसका मतलब है आपका अल्फा नेगेटिव है, यानी कि टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो इसका रेजिस्टेंस घटेगा। तो इसका मतलब है विद टाइम जब इससे करंट फ्लो करेगा तो हीटिंग इफेक्ट की वजह से ये गर्म हो जाएगा, तो इसका रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, यानी कि जैसे जैसे वक्त बढ़ेगा इसका रेजिस्टेंस कम होगा। तो आप कह सकते हो समय के साथ इसका जो रेजिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज विद टाइम। इसका रेजिस्टेंस धीरे धीरे क्या होने लग जाएगा, डिक्रीज विद टाइम। इसका रेजिस्टेंस समय के साथ घटना स्टार्ट हो जाएगा। ये मतलब बन गया इस क्वेश्चन में। अब आप खुद ध्यान से देखो, यहाँ पे वो बोल रहा है neglecting the other variation when current is passed for some time the the circuit balance point should shift. मान लो किसी टाइम पे इसका कुछ रेजिस्टेंस है, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए इसका रेजिस्टेंस 60 ओम है, तो यहाँ पे कहीं बैलेंसिंग पॉइंट आ रहा है, ठीक है ना, और इसका रेजिस्टेंस कुछ आ रहा है। आपको पता है this divided by this, this divided by this. आप जानते हो जितना ज्यादा ये रेजिस्टेंस है, इनमें से अगर जो बड़ा होगा वो वाली लेंथ बड़ी होती है। मान लो अगर 60 इससे बड़ा है तो ये लेंथ बड़ी होगी और ये लेंथ छोटी होगी। अब धीरे धीरे अगर ये 60 कम होता जाएगा तो इसकी लेंथ भी कम होती जाएगी, यानी कि जितना रेजिस्टेंस ये ज्यादा होता है उतनी ज्यादा इसकी साइड वाली लेंथ होती है, जितना ज्यादा ये होता है उसकी साइड वाली लेंथ उतनी ज्यादा होती है, प्रपोर्शन में ही होती है। यानी कि अगर हम ध्यान से देखेंगे, अगर समय के साथ एक्स कम होगा, इसका रेजिस्टेंस कम होगा, तो ये लेंथ कम होती जाएगी, यानी कि ये टाइम के साथ कम होता जाएगा। ये 60 से जाएगा 59, 59 से जाएगा 58, 58 से जाएगा 57, तो ये लेंथ राइट साइड शिफ्ट होती जाएगी, यानी कि ये राइट साइड हमारा डिफ्लेक्शन पॉइंट, क्योंकि ये लेंथ कम होती जाएगी क्योंकि ये रेजिस्टेंस कम होता जा रहा है। यानी कि जो मेरा निडल का बैलेंस पॉइंट है वो शिफ्ट करेगा टूवर्ड्स बी। यहाँ जो निडल का बैलेंस पॉइंट है वो कहाँ शिफ्ट करेगा, टूवर्ड्स बी शिफ्ट करेगा। रीजन क्या है इसका बी की तरफ शिफ्ट करने का, क्या रीजन बताया था मैंने? रीजन ये बताया क्योंकि यहाँ पे इसका जो टेम्परेचर कोफिशिएंट है वो नेगेटिव है। यहाँ पे टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव किसके लिए होता है, सेमीकंडक्टर के लिए, इंसुलेटर के लिए पढ़ा था ना हमने। तो इसका टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव है, वक्त के साथ इसका टेम्परेचर बढ़ेगा और इसका रेजिस्टेंस घटेगा, तो ये वाला जो बैलेंस पॉइंट है ये बी की तरफ शिफ्ट होगा, यानी कि ये रेजिस्टेंस बड़ा हो जाएगा, ये रेजिस्टेंस छोटा हो जाएगा, तो ये वाली लेंथ बढ़ती जाएगी, ए से सी वाली लेंथ बढ़ती जाएगी, सी से बी वाली घटती जाएगी। तो डेफिनेटली इसका आंसर क्या होगा, जो मेरा बैलेंस पॉइंट है वो बी की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। यानी कि ये जो गैल्वेनोमीटर की नोब है इसको जॉकी भी कहते हैं, इसी को गैल्वेनोमीटर की जॉकी कहते हैं, ये शिफ्ट करेगी, जॉकी कहाँ शिफ्ट करेगी, राइट साइड, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पे, थोड़ा सा पावर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसके लिए मैं थोड़ा सा पहले आपको पावर के बारे में पढ़ाऊँगा और उसके बाद मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन कराऊँगा, ठीक है ना। This question is related with the power. थोड़ा सा अब हम इसके, इससे पहले कुछ और चीजें पढ़ते हैं, ठीक है ना। पावर वाला क्वेश्चन करने से पहले एक दो चीजें मैं आपको और बताता हूँ। थोड़ा प्रैक्टिकल बेस्ड है बट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा प्रैक्टिकल बेस्ड चीजें हैं बट इंपॉर्टेंट है। यहाँ मैं आपको एक कुछ चीजें बताऊँगा, जैसे कि अगर हम बात करें व्हीटस्टोन ब्रिज की, उसमें कभी-कभी कुछ बातें आपको याद रखनी पड़ती है। Wheatstone bridge, Wheatstone bridge में अगर हम ध्यान से देखें, ये इंपॉर्टेंट चर्चा है इस पे। व्हीटस्टोन ब्रिज में हमने जो सर्किट बनाया वो कुछ इस तरीके से कंसीडर किया, ऐसे ऐसे, इस तरीके से, ऐसे, है ना, ये कंसीडर किया। यहाँ रेजिस्टेंस मान लिया मैंने R1, यहाँ रेजिस्टेंस मान लिया R2, यहाँ रेजिस्टेंस मान लिया R3, यहाँ रेजिस्टेंस मान लिया हमने R4, और मैंने मान लो यहाँ पे क्या रख लिया अपना गैल्वेनोमीटर, यहाँ पे क्या कंसीडर कर लिया अपना गैल्वेनोमीटर, और यहाँ पे हम लोगों ने अपना बैटरी कंसीडर कर ली, ठीक है ना। यहाँ पे हमने क्या कंसीडर कर ली, बैटरी कंसीडर कर ली। तो यहाँ पे व्हीटस्टोन ब्रिज में आप लोगों से कभी कभार ऐसा क्वेश्चन पूछ लेता है बैलेंस की कंडीशन क्या है, तो आप जानते हो बैलेंस की कंडीशन क्या है, R one by R four किसके बराबर हो जाएगा, R two by R three के, है ना। क्या कंडीशन है बैलेंस्ड की, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे बैलेंस्ड कंडीशन क्या बन रही है, अगर हम ध्यान से देखें बैलेंस कंडीशन ये बन रही है, अगर R one divided by R four किसके बराबर है, R two divided by R three, या फिर R one divided by R two किसके बराबर है यहाँ पे, R four divided by R three के। यही तो हमारी बैलेंस की कंडीशन बन रही थी यहाँ पे, है ना। This is a condition for balance Wheatstone bridge, यही बन रही थी। अगर हम ध्यान से देखें यहाँ हम लोग ये कह सकते हैं, अगर हम बैटरी को गैल्वेनोमीटर की जगह लगा दें और गैल्वेनोमीटर को बैटरी, हम यहाँ रिप्लेस कर रहे हैं, इंटरचेंज कर रहे हैं, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अदला बदली कर रहे हैं। किसका इंटरचेंज कर रहे हैं हम देख सकते हैं, हम गैल्वेनोमीटर को किससे इंटरचेंज कर रहे हैं बोलो, बैटरी से। बैटरी और गैल्वेनोमीटर को अदला बदली, जहाँ गैल्वेनोमीटर वहाँ बैटरी और जहाँ बैटरी है वहाँ गैल्वेनोमीटर लगा दें तो क्या होगा। एक बार सर्किट बनाते हैं दोबारा से, ये सर्किट बन गया इस तरीके से, ठीक है ना, ये सर्किट बन गया। अगर हम ध्यान से देखेंगे ये इस तरीके से बन गया। आप कहोगे सर यहाँ पे बैटरी लगा दी गई और यहाँ पे क्या लगा दिया गया, गैल्वेनोमीटर, ठीक है। ये पॉइंट क्या है, इसको हम नाम दे देते हैं, इसको मैं बोल देता हूँ ए बी, इसको सी, इसको डी, ठीक है ना। तो ये पॉइंट हो गया मेरा ए, ये हो गया मेरा बी, ये हो गया मेरा सी, ये हो गया मेरा डी। तो पहले जो हमारी बैटरी थी वो किसके बीच में लगी हुई थी, ध्यान से देखो, पहले मेरी बैटरी ए और सी के बीच में लगी हुई थी, है ना, और गैल्वेनोमीटर बी और डी के बीच में लगा था, बदल दिया हमने। अब जो मेरी बैटरी है वो बी और डी के बीच में और गैल्वेनोमीटर ए और सी के बीच में है, ठीक है। पर ये रेजिस्टेंसेस क्या है मेरा, आर वन, are to, ये रेजिस्टेंस कितना है मेरा आर थ्री और आर फोर।
ठीक है? अगर आप ध्यान से देखो, अब बैलेंस की कंडीशन क्या होगी? अब कंडीशन क्या होगी? अगर ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज बन रहा है तो अब कंडीशन क्या होगी? यानी कि आप क्या कर सकते हो, आप ऐसे बना सकते हो। अगर इस डायग्राम को आपको रीड्रॉ करना चाहिए समझने के लिए, तो आप इस डायग्राम को अगर ऐसे बनाओगे तो आपके लिए ज्यादा सही रहेगा। आप इस डायग्राम को दोबारा रीड्रॉ करो समझने के लिए, क्योंकि बैटरी अगर आप अंदर बनाओगे तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। मतलब वही है, जरूरी नहीं है बैटरी को आप अंदर दिखाओ, आप बैटरी को ऐसे बाहर भी दिखा सकते हो। आप बैटरी को ऐसे बाहर भी तो दिखा सकते हो और गैल्वेनोमीटर को यहाँ अंदर दिखा सकते हो। गैल्वेनोमीटर को आप ऐसे दिखा दो। समझ में आ रहा है? ये मेरा क्या हो गया, आर वन, ये are to, ये आर थ्री, ये आर फोर रहा। तो ये अभी भी व्हीटस्टोन ब्रिज, बट इसकी बैलेंस कंडीशन क्या होगी अगर हम ध्यान से देखें। अब हम बोलेंगे this divided by this should equal to this divided by this, यानी कि अब कंडीशन हो जाएगी R two divided by R three is same as R one divided by R four, ठीक है ना। R two divided by R three is same as R one divided by R four. क्या सेम कंडीशन नहीं आ रही अभी भी? क्या अभी भी सेम कंडीशन है? This divided by this is same as this divided by this, क्योंकि हम यहाँ भी तो ऐसे ही करते थे, हॉरिजॉन्टल का रेशियो इसका इससे और इसका इससे बराबर होता था। तो यहाँ पे अब क्या होगा, इसका रेशियो इससे और इसका रेशियो इससे। क्या अभी भी सेम चीज नहीं आ रही? अभी भी आपका जो आंसर आ रहा है क्या सेम नहीं आएगा? इसका रेशियो इससे, इसका रेशियो इससे, क्या अभी भी सेम चीज आ रही है? कहने का मतलब है यहाँ पे अगर आप बैटरी और गैल्वेनोमीटर को एक्सचेंज करते हो तो कोई डिफरेंस नहीं पड़ता, हमारा आंसर सेम आता है, सेम बैलेंस कंडीशन है, सेम बैलेंस कंडीशन है, यानी कि चेंज नहीं करेगा व्हीटस्टोन ब्रिज, अभी भी कैसा रहेगा, बैलेंस्ड रहेगा। यानी कि आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में क्या एक गैल्वेनोमीटर और बैटरी को एक्सचेंज करने से कोई फर्क पड़ेगा? तो आप कहोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आप एक बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में जहाँ बैटरी लगी है उसकी जगह गैल्वेनोमीटर लगा दो, जब गैल्वेनोमीटर लगा है वहाँ बैटरी लगा दो, आपका आंसर अभी भी क्या आएगा, सेम आएगा। अभी भी आपको सेम करंट मिलेगा, सब कुछ सेम मिलेगा। बात समझ में आ रही है? अभी भी आपको सेम करंट मिलेगा, सब कुछ सेम रहेगा। यानी कि एक बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में आप सेल और गैल्वेनोमीटर को एक्सचेंज कर सकते हो, इससे आंसर में फर्क नहीं पड़ेगा। यानी कि मैं इसको लिख देता हूं, बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज में बैटरी या सेल, बैटरी बोलो या सेल बोलो, है ना, बैटरी बोल दो या फिर सेल बोल दो, बैटरी सेल और <coughs> बैटरी सेल और किसको इंटरचेंज कर रहे हैं, गैल्वेनोमीटर को इंटरचेंज किया जा सकता है।
ठीक है, याद रहेगा। एक बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में हम बैटरी सेल को और हम इसको आपस में क्या कर सकते हैं, इंटरचेंज कर सकते हैं। इससे देखो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बैलेंस कंडीशन सेम रहती है। देखो जो बैलेंस कंडीशन यहाँ थी वही बैलेंस कंडीशन यहाँ पे आई है, यानी कि इनको बदल दें, अदला बदली कर दें, आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम में। क्या करंट में फर्क पड़ेगा, क्या बैलेंस कंडीशन में फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हम इनको इंटरचेंज कर सकते हैं। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट की अगर हम बात करें, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे अपने मीटर ब्रिज के बारे में। याद है आपको हमने मीटर ब्रिज कंसीडर किया था इस तरीके से, ये हमारा मान लेते हैं मीटर ब्रिज है, ठीक है ना। यहाँ पे हम अपने मीटर ब्रिज को कंसीडर कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज आपको याद रखनी है अबाउट गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर बहुत ही सेंसिटिव डिवाइस होता है, याद रखना। ये पॉइंट अगर हमारा ए है, ये सी है, यहाँ पे हम एक बैटरी कनेक्ट कर रहे थे इस तरीके से। यहाँ पे हम लोग अपना एक जगह नॉन रेजिस्टेंस ले रहे थे, एक जगह अननोन रेजिस्टेंस ले रहे थे। मान लो ये आर है, ये एस है, और यहाँ पे हम लोगों ने एक जॉकी लगाई थी और यहाँ पे गैल्वेनोमीटर था। और यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे, ये रही जॉकी हमने यहाँ कनेक्ट किया है। हम जॉकी को आगे पीछे हिलाते हैं और देखते हैं कि कहाँ हमें क्या मिल रहा है। बोलो, जॉकी को आगे पीछे हिलाने से हमें पता चलता है कि कहाँ पे डिफ्लेक्शन जीरो है। अच्छा, जब तक डिफ्लेक्शन जीरो नहीं हो रहा तब तक इससे करंट पास तो करता है ना। जब तक इसमें डिफ्लेक्शन जीरो नहीं आता तब तक तो इसमें करंट पास हो रहा है। जीरो डिफ्लेक्शन का मतलब है अब इससे करंट पास नहीं हो रहा, पर जब तक जीरो डिफ्लेक्शन नहीं आया तब तक करंट इससे आ रहा है। इसलिए आप लोगों से पूछा जाता है, कई बार पूछा जाता है कि जॉकी के साथ हाई रेजिस्टेंस क्यों लगाते हैं। आप देखना जॉकी के साथ यहाँ सीरीज में एक हाई रेजिस्टेंस लगाते हैं, यहाँ are not लगाते हैं। Are not क्या है? High resistance in series with jockey, high resistance in series with jockey नहीं, विद गैल्वेनोमीटर बोलना चाहिए, in series with galvanometer, galvanometer के साथ लगाते हैं। जॉकी तो एक जस्ट डिवाइस है, जॉकी का और कुछ मतलब नहीं है, एक मेटल का पेन टाइप होता है जिसको बस आप आगे पीछे हिलाते हो, उसको जॉकी कहते हैं, ठीक है ना। जॉकी का मतलब है ये एक मेटल का पेन है जिसको आगे पीछे हिला रहे हो, मेन तो गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। तो आप इसके सीरीज में आप क्या लगाते हो, are not लगाते हो। High resistance in series with galvanometer क्यों लगाते हैं, इसका रीजन पूछा जा रहा है, ठीक है ना। इसका आपसे रीजन पूछा जा रहा है, इसका क्या रीजन है एग्जैक्टली, इसका क्या रीजन है, इसको क्यों लगाया जाता है। तो इसका रीजन ये है, जब तक हमें नल पॉइंट ना मिल जाए, जब तक हमें जीरो डिफ्लेक्शन ना मिल जाए, तब तक गैल्वेनोमीटर से जो करंट पास हो रहा है वो बहुत कम हो, क्योंकि अगर गैल्वेनोमीटर से हाई करंट पास होगा वो खराब हो सकता है। तो इसका रीजन ये है, आप इसमें लिख सकते हो गैल्वेनोमीटर, मैं इंग्लिश में लिख दूं थोड़ा सा समझाने के लिए, since galvanometer, since galvanometer can only bear a small current, So we connect, so we connect a high resistance, मैं इसका मतलब अभी समझाऊँगा आपको। We connect a high resistance in series so that before getting zero deflection we must have only small current through it. ठीक है, कहने का मतलब क्या है, गैल्वेनोमीटर ज्यादा करंट बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो जब तक आपको जीरो डिफ्लेक्शन नहीं आ रहा तब तक इससे करंट पास करेगा। जब ये जीरो डिफ्लेक्शन आ जाएगा यानी कि वो हमारी बैलेंस कंडीशन आ जाएगी। तो जब बैलेंस कंडीशन आने से पहले इससे कुछ करंट पास कर रहा होगा तो मैं चाहता हूँ वो करंट इससे ज्यादा पास ना करे। ये हाई रेजिस्टेंस इंश्योर करता है कि ज्यादा वोल्टेज इसको मिले, गैल्वेनोमीटर को कम वोल्टेज मिले। तो वही लिखा है, since galvanometer can only bear a small current, छोटा ही करंट ये लग सकता है। We cannot connect, uh, we, we connect, uh, sorry, we connect a high resistance in series so that before getting zero deflection we must have only small current through galvanometer. तो जब तक इससे जीरो करंट नहीं आ रहा तब तक इससे करंट छोटा पास करे, इसलिए हम इसको इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। क्या ये बात अच्छे से समझ में आ रही है? ठीक है ना, इस चीज को आप याद रखना, ये आप लोगों को पता होनी चाहिए, ये बातें हैं कुछ जो हमें पता होनी चाहिए। ये थोड़ा एक्सपेरिमेंटली चीजें समझाई जाती हैं, स्कूल में प्रैक्टिकल के टाइम बताई जाती हैं, बट ऐसा कोई क्वेश्चन प्रैक्टिकल बेस्ड हमसे पूछा जा सकता है। ओके, क्लियर है? ठीक है, I hope ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Now we will discuss about ammeter, जो मैं आपसे बोल रहा था कि हमें थोड़ा सा एमीटर के बारे में भी डिस्कशन करना है। एमीटर क्या होता है? एमीटर एक डिवाइस है, हमने पढ़ा था ना एमीटर के बारे में। क्या डिवाइस होता है, ये क्या मेजर करता है? डिवाइस that measures, ये क्या होता है? डिवाइस that measures current, ठीक है ना, करंट थ्रू एनी अप्लायंस। किसी भी अप्लायंस से, किसी भी रेजिस्टर से जो करंट आ रहा है वो मेजर करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? यहाँ पे एमीटर का इस्तेमाल करते हैं। ये एमीटर का काम होता है। कैसे लगाते हैं, मैंने आपको बताया था इसको कैसे लगाते हैं, सीरीज में या पैरेलल में, किस तरीके से सर्किट में लगाया जाता है, हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, सीरीज में लगाते हैं। आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस क्या होता है? जीरो होता है, याद है ना। इसको कैसे लगाया जाता है? इसको सीरीज में लगाया जाता है, ठीक है ना। आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस कितना होता है? जीरो। आइडियल एमीटर के लिए हम लोग रेजिस्टेंस क्या लेते हैं? जीरो लेते हैं। बट अब हम यहाँ क्या पढ़ेंगे, हम गैल्वेनोमीटर को एमीटर में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, कन्वर्जन करना है। हमें गैल्वेनोमीटर को किसमें कन्वर्ट करना है? Conversion of galvanometer into ammeter.
यहाँ पे हम गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे टू एम मीटर। इसको हम कहाँ कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं? एक एम मीटर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। एम मीटर और गैल्वेनोमीटर में फर्क क्या है? गैल्वेनोमीटर जस्ट डिफ्लेक्शन देता है करंट आने पे, ज्यादा करंट तो ज्यादा डिफ्लेक्शन, कम करंट तो कम डिफ्लेक्शन। बट अब इसको एमीटर में बनाना है, हम इसको एमीटर में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना, इसको कन्वर्ट करना है एमीटर में, तो हम क्या करेंगे, इससे ज्यादा करंट नहीं जा सकता, ज्यादा करंट जाएगा तो ये वैसे खराब हो जाएगा गैल्वेनोमीटर, बट इसको हमें एमीटर में कन्वर्ट करना है। तो हम क्या करते हैं, इसके लिए हम लोगों को याद रखना है, हमें इसका रेजिस्टेंस पहले तो छोटा करना होता है। मान लो यहाँ पे हमारे पास एक गैल्वेनोमीटर है, this is my galvanometer, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ जी से, और हम चाहते हैं इसको एमीटर में कन्वर्ट करना, तो हम क्या करते हैं, इसके पैरेलल में गैल्वेनोमीटर का अपना रेजिस्टेंस जी है, मान लो जी क्या है, इसका अपना रेजिस्टेंस है गैल्वेनोमीटर का, क्योंकि गैल्वेनोमीटर के पास कुछ तो रेजिस्टेंस होगा। इसके अंदर एक निडल लगी है, एक मशीन ही तो है जिसमें अगर आप करंट दोगे तो निडल डिफ्लेक्शन दिखाएगी, इसका कुछ रेजिस्टेंस है जी। हम इसके पैरेलल में रेजिस्टेंस लगा देते हैं एक, इसको बोलते हैं एस, इस रेजिस्टेंस को हम बोल देते हैं एस और इसको बोलते हैं शंट रेजिस्टेंस। तो हम इसके पैरेलल में क्या लगा देते हैं, एक शंट रेजिस्टेंस लगा देते हैं। इस प्रोसेस को ही हम शंटिंग भी कहते हैं, ठीक है ना। This process is called shunting. हम गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में एक स्मॉल, बहुत छोटा सा रेजिस्टेंस लगा रहे हैं और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, शंटिंग कहते हैं। अब ये जो पूरा सर्किट आप यहाँ पे देख रहे हो, galvanometer with a small resistance in parallel, galvanometer और एक पैरेलल में रेजिस्टेंस, शंट रेजिस्टेंस, ये किसके इक्विवेलेंट है, ये एक एमीटर के इक्विवेलेंट है। समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से? A galvanometer with a suitable small resistance in parallel, जिसको शंट कहते हैं, this is known as ammeter. ये एमीटर की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। याद रहे, एमीटर को किसी भी सर्किट में कैसे यूज किया जाता है, सीरीज में, यानी कि मैं इस पूरे सिस्टम को कहां लगाऊंगा, किसी के भी सीरीज में। कहने का मतलब है अगर मेरे पास कोई रेजिस्टेंस है, मान लेते हैं मेरे पास यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस है, इसको हम एक्सटर्नल रेजिस्टेंस या लोड रेजिस्टेंस कह रहे हैं, ठीक है ना। ये क्या है, अगर हम ध्यान से देखेंगे लोड रेजिस्टेंस है यहाँ पे, और मैं चाहता हूँ इससे करंट कितना पास हो, तो मैं इसके सीरीज में लगा सकता हूँ क्या, गैल्वेनोमीटर। अब मैं गैल सॉरी एमीटर क्या लगा सकता हूँ, इसमें अगर करंट मेजर करना है एमीटर। अब मेरे पास एमीटर नहीं है तो मैं क्या यूज कर सकता हूँ, गैल्वेनोमीटर, साथ में एक सीरीज में क्या, साथ में एक पैरेलल में शंट रेजिस्टेंस। तो ये पूरा एक एमीटर की तरह है और एमीटर ये है। एमीटर को कैसे लगाते हैं इसके साथ सीरीज में, यानी कि इस पूरे सिस्टम को इसके साथ सीरीज में लगाना पड़ेगा। यानी कि आप इसके साथ सीरीज में क्या लगाओगे, एक गैल्वेनोमीटर लगाओगे और उसके पैरेलल में एक शंट रेजिस्टेंस लगा दोगे, तो ये मेरा एमीटर की तरह काम करेगा। ये पूरा मेरा एमीटर है, याद रखना। ये पूरी चीज जो है मैंने यहाँ ब्रैकेट में कर दिया या डॉटेड करके, ये मेरा एमीटर की तरह काम कर रहा है। आप ये मुझे करंट मेजर करके दे सकता है।
ठीक है ना? From this we can measure current, ठीक है ना? किसी के भी सीरीज में लगाते हैं, इस पूरे सिस्टम को हम किसी के सीरीज में लगाएँगे। अब कंफ्यूज मत हो जाना सर, आप कभी कह रहे हो पैरेलल, कभी कह रहे हो सीरीज। अरे गैल्वेनोमीटर और शंट अब मिला के, ये दोनों मिला के अब एमीटर बने, इन दोनों को जब जोड़ते हो तो एमीटर बनता है और एमीटर को हम सीरीज में लगाते हैं। इसको एमीटर की तरह ही समझो, भूल जाओ यहाँ पैरेलल में कुछ है, समझो ये पूरा एक एमीटर ही है। तो galvanometer with a low shunt resistance is behaving like ammeter, जिसको हम एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, जिससे भी करंट आपको मेजर करना है, मान लो इससे करंट मेजर करना है तो इसके कैसे लगाते हैं, सीरीज में लगाते हैं। अब बात आती है शंट रेजिस्टेंस कैसे निकालेंगे, कैलकुलेशन ऑफ शंट रेजिस्टेंस, ये इंपॉर्टेंट है कि सर कैसे हम एस कैलकुलेट करेंगे, इसकी कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है, शंट रेजिस्टेंस को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अब देखो एक बात याद रखना, गैल्वेनोमीटर में वो करंट नहीं आएगा जो आपके रेजिस्टेंस में आएगा, पर हम उसका डिफ्लेक्शन इस तरीके से देखेंगे कि वो हमें हमारे सर्किट का करंट बता सके। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे मेरा कोई रेजिस्टेंस है, let us से ये मेरा एक रेजिस्टर है, ठीक है, और इसका रेजिस्टेंस मान लेते हैं आर है। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके रेजिस्टेंस से कुछ फर्क पड़ेगा नहीं, हमें बस ये देखना है इससे करंट कितना जा रहा है। मैं मान लेता हूँ करंट कितना जा रहा है आई। अगर इससे कोई करंट ना जाए तो गैल्वेनोमीटर पे भी कोई करंट नहीं जाएगा, तो आप कह सकते हो इसमें करंट जीरो है तो गैल्वेनोमीटर में भी कोई करंट नहीं जाएगा। अब जब भी कोई गैल्वेनोमीटर बनाया जाता है तो एक रेंज बताई जाती है कि हम मैक्सिमम कितना करंट मेजर करना चाहते हैं, मतलब हमें पता होना चाहिए कि इससे ज्यादा करंट नहीं बढ़ेगा, क्योंकि galvanometer is a sensitive device, ज्यादा करंट देने से खराब हो जाएगा। यानी कि जब आप लैब में जाते हो या कोई एक्सपेरिमेंट करते हो तो वहाँ डिफरेंट तरीके के एमीटर्स पड़े होंगे, गैल्वेनोमीटर्स पड़े होंगे, जिस पे लिखा जाता है कि ये गैल्वेनोमीटर, ये एमीटर जीरो से लेके फाइव एम्पेयर या जीरो से लेके टेन एम्पेयर या जीरो से लेके वन एम्पेयर तक का ही करंट मेजर करेगा। तो हमारी नजर होनी चाहिए मैक्सिमम करंट वो कितना मेजर कर सकता है, ठीक है ना। हमारी नजर किस पे होती है, वो मैक्सिमम करंट कितना मेजर कर सकता है। यानी कि मैं मान लेता हूं इसमें करंट जीरो आएगा तो गैल्वेनोमीटर पे तो जीरो डिफ्लेक्शन आ जाएगा, पर जब इसमें मैक्सिमम करंट, आई का मतलब है यहाँ पे मैं क्या कंसीडर कर रहा हूं, मैक्सिमम करंट, ये क्या मैंने कंसीडर कर लिया, मैक्सिमम करंट थ्रू लोड। मान लो हम अपने लोड से कितना करंट ले रहे हैं, मैक्सिमम करंट कितना दे रहे हैं, इसको बोलो आई दे रहे हैं। तो इस केस में अगर हम ध्यान से देखें मेरे गैल्वेनोमीटर को क्या मिलेगा, अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पे हमारा गैल्वेनोमीटर है लेटेस्ट से, तो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस कितना है जी। हमने इसके पैरेलल में क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक शंट रेजिस्टेंस जिसका रेजिस्टेंस है एस, जो कि लो शंट रेजिस्टेंस है। अब आपसे ये एस के बारे में ही पूछेगा, एस की वैल्यू कितनी होनी चाहिए। ओके, सो यहाँ पे हम समझते हैं कि गैल्वेनोमीटर पे जब करंट जीरो आएगा, मतलब कि जब यहाँ करंट जीरो होगा तो गैल्वेनोमीटर पे जीरो होगा। ये टोटल करंट जब आगे जाता है आई, ये दो हिस्सों में बट जाता है, कुछ करंट गैल्वेनोमीटर में जाएगा जिसको आप आईजी कह सकते हो, कुछ करंट यहाँ जाएगा आई माइनस आई जी।
ठीक है ना? ये करंट जब टोटल करंट यहाँ एंटर करेगा आई तो ये दो हिस्सों में टूट जाएगा ना। कुछ करंट गैल्वेनोमीटर से जाएगा, कुछ करंट इससे जाएगा। ये मैंने माना है मैक्सिमम करंट है, तो मैं चाहता हूँ जब मेरे रेजिस्टेंस से मैक्सिमम करंट जाए तो गैल्वेनोमीटर पे भी वो करंट जाए जिससे उससे फुल डिफ्लेक्शन मिलता है। देखो गैल्वेनोमीटर ना एक मीटर की तरह है, जब उस पर करंट जीरो होता है तो उसका डिफ्लेक्शन यहाँ पे जीरो होता है, और करंट आप बढ़ा देते हो तो एक करंट पे जाके इसका डिफ्लेक्शन मैक्सिमम हो जाता है, इससे आगे डिफ्लेक्शन नहीं दे सकता। यहाँ पे ऐसे ऐसे मार्किंग्स लगे होते हैं। तो ये हमारा करंट क्या होता है, ये एक ऐसा करंट है, इतना करंट देने पे, मान लो इस करंट को ही हम आईजी कह रहे हैं, तो इस करंट को हम क्या बोल रहे हैं, आईजी, इसको हम बोलते हैं फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट, इसको हम बोलते हैं full scale deflection current. Full scale deflection current का मतलब क्या है, जैसा नाम वैसा काम, यानी कि गैल्वेनोमीटर में हम धीरे धीरे करंट बढ़ाएँगे तो एक ऐसा करंट आएगा जिसमें ये निडल बिल्कुल एक्सट्रीम पे पहुँच जाएगी, full scale deflection. Galvanometer left side भी डिफ्लेक्शन दिखा सकता है अगर आप करंट की डायरेक्शन बदल दो। यही गैल्वेनोमीटर पीछे की तरफ भी डिफ्लेक्शन दिखाता है, ये बाई डायरेक्शनल होता है। तो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट का मतलब है गैल्वेनोमीटर में मान लो आपने जीरो एम्पियर करंट दिया तो उसने जीरो दिखाया, 0.01 दिया तो थोड़ा सा आगे गया, थोड़ा सा और दिया, और आगे बढ़ा, और आगे बढ़ा, एक ऐसा करंट आएगा यानी कि इससे ज्यादा करंट नहीं देना, ये मैक्सिमम लिमिट है करंट की, इससे ज्यादा करंट गैल्वेनोमीटर को नहीं देना। तो हम चाहते हैं जब हमारा इस पे रेजिस्टेंस पे करंट मैक्सिमम हो तो गैल्वेनोमीटर पे भी करंट मैक्सिमम हो जाए, ताकि ये फुल स्केल डिफ्लेक्शन दिखाए। ठीक है ना, ये क्या दिखाए हम लोगों को, फुल स्केल डिफ्लेक्शन दिखाए। उस टाइम नीचे करंट कितना जाएगा, आई माइनस आई जी। इस टाइम नीचे करंट कितना जाएगा, आई माइनस आई जी। अब आप जानते हैं इसका रेजिस्टेंस कितना है, जी, इसका रेजिस्टेंस है एस, इन दोनों पे वोल्टेज सेम होगी, दोनों पैरेलल में है। हम यहां से लिख सकते हैं आई जी मल्टीप्लाई बाय इसका जो रेजिस्टेंस है जी is same as नीचे वाला करंट कितना है, I minus I G multiply by नीचे वाला रेजिस्टेंस कितना है एस। तो यहां से आ जाएगा आई जी इंटू जी, यहां से आ जाएगा I S minus I G into S. I G को इधर ले जाओ तो यहां से आ जाएगा आई जी और यहां से आ जाएगा G plus S is equals to I S. तो यहां से अगर हम आई जी की बात करें तो आई जी कितना आएगा, I S divided by G plus S. I S divided by यहाँ पे कितना आ जाएगा आप देख सकते हो जी प्लस एस। तो this is आई जी, अगर आप आई जी निकालना चाहते हो यहाँ से आप आई जी निकाल सकते हो। हाँ, अगर आप शंट रेजिस्टेंस निकालना चाहते हो, अगर आप एस कैलकुलेट करना चाहते हो, जैसे कि हम चाह रहे थे कि हम एस कैलकुलेट करें, शंटिंग कैलकुलेट करें, तो आप यहाँ से शंट रेजिस्टेंस भी निकाल सकते हो। इसी इक्वेशन से शंट रेजिस्टेंस निकल जाएगा। यहाँ से शंट रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, एस is equals to कितना आ जाएगा, I G into G divided by I minus I G. तो यहाँ से हम शंट रेजिस्टेंस भी कैलकुलेट कर सकते हैं।
ठीक है ना? आप जो मर्जी यहाँ कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि ये दोनों आपस में पैरेलल में है। अगर आपको आई जी इंटू जी पता है तो आप इसको I minus I G into S लिख सकते हो। जो वोल्टेज इस पे होगी वो आई जी इंटू जी होगी, जो वोल्टेज इस पे होगी I minus I G into S होगी। तो यहाँ से आप एस कैलकुलेट कर सकते हो, शंट रेजिस्टेंस हो जाएगा I G into G divided by I minus I G. ठीक है, कई क्वेश्चन में आप इसको अप्रोक्सीमेटली पता है क्या लिख देते हो, क्योंकि जो आई होता है वो गैल्वेनोमीटर के फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट से ज्यादा होता है। ये होगा एम्पियर्स में, 5 एम्पियर, 10 एम्पियर, और ये होगा मिली एम्पियर्स में, आई जी की वैल्यू मिली एम्पियर्स में होगी। तो आप एडिशन सब्ट्रैक्शन में इसको हटा सकते हो। तो शंट रेजिस्टेंस अप्रोक्सीमेटली कई क्वेश्चन में आप I G into G divided by I के इक्वल भी लिख देते हो अप्रोक्सीमेटली। ठीक है ना, अगर एग्जैक्ट कैलकुलेशन नहीं करनी तो आप अप्रोक्सीमेटली इतना भी लिख सकते हो। ये हमारा शंट रेजिस्टेंस होगा। ओके, जरा क्वेश्चन पे नजर डालते हैं कि क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक सवाल है, अ गैल्वेनोमीटर ऑफ 50 ओम रेजिस्टेंस, यानी कि ये क्या दिया है, जैसे ही ऐसा क्वेश्चन आए पहले तो नजर होनी चाहिए, ये हमें 50 ओम दे रखा है गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस। It has 25 divisions, कितने डिवीजन्स हैं इसके पास, 25 डिवीजन्स हैं। Okay, a current of 4 into ten की power minus four ampere gives a deflection of 1 division. कहने का मतलब है, आप समझो यहाँ पे मान लो हमारे पास गैल्वेनोमीटर है, इसकी सुई कहाँ पे है, जीरो पे है, तो इसकी सुई में 25 ऐसे ऐसे ग्रिड्स कितने हैं, 25 डिवीजन्स हैं। ऐसे कितने डिवीजन्स हैं मैंने मान लिया, बोलो ऐसे कितने डिवीजन्स हैं, बोलो 25 डिवीजन्स हैं इस तरीके से, समझ रहे हो। और एक डिवीजन में कितना करंट लगता है, यानी कि इसको यहाँ से यहाँ लाने में, एक डिवीजन में यहाँ से यहाँ तक आने में, इधर से इधर आने में कितना करंट लगता है वो दिया है। मतलब वन डिवीजन के लिए कितना करंट दिया, अगर आप ध्यान से देखोगे वो दिया है फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर एम्पियर। तो आपको पता है फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट क्या होगा, जब ये निडल यहाँ से यहाँ आ जाए। फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट का मतलब होगा जब ये निडल यहाँ से यहाँ आ जाए, तो इसको कितने डिवीजन चलने हैं, 25, यानी कि आईजी की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी। आईजी कितना हो जाएगा, 25 इंटू फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर। ये समझ में आना चाहिए ये क्या किया है हमने। हमें पता है कि एक डिवीजन चलने के लिए इतना करंट चाहिए, तो full scale deflection current IG की वैल्यू यही हो जाएगी, है ना। फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट का मतलब ये हो जाएगा कि निडल जब पूरा 25 डिवीजन तक डिफ्लेक्ट कर जाए, इससे ज्यादा डिवीजन यहाँ है भी नहीं, तो ये कितना आ जाएगा, 100 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, यानी कि 10 की power minus two ampere, ten की पावर माइनस टू एम्पियर। ठीक है, ये बात समझ में आती है। Now to measure the current from 0 to 10 ampere it should be connected with the resistance of. अब देखो ध्यान से और क्या दिया है हम लोगों को, हमें 0 से लेके 10 एम्पियर तक करंट मेजर करना है, यानी कि ये मेरा I max हो गया, ये मेरी आई की वैल्यू हो गई। जो अभी हम पीछे कह रहे थे ना कि हम मैक्सिमम करंट यहाँ कितना दे रहे हैं, आई दे रहे हैं, 0 से लेके आई के बीच की रेंज मेजर करना चाहते हैं। यहाँ 0 होगा तो यहाँ 0 आ जाएगा। मैं चाहता हूँ जब यहाँ आई आए तो यहाँ पे क्या आ जाए, आई जी आ जाए। वही वाली बात है, यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे, हम फिर से यहाँ से लिख सकते हैं यहाँ से हमें क्या निकालना है? शंट रेजिस्टेंस निकालना है। शंट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला कैसे आएगा? दोबारा से देख लो, हमने देखा था आई जी इंटू जी किसके बराबर होना चाहिए? I minus I G into S. तो यहाँ से शंट रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा? I G into G divided by I minus I G, ठीक है ना, यही हो जाएगा। अब आप ध्यान से देखो, ये मेरा 10 एम्पियर है और ये मेरा 10 की पावर माइनस टू। आप खुद सोचो, आई मेरा 10 एम्पियर है और आई जी मेरा कितना है? 10 की पावर माइनस टू, यानी कि 0.01 एम्पियर। मैं इनको माइनस करूँगा तो कोई फर्क पड़ेगा? आई जी को यहाँ माइनस करने से कोई फर्क पड़ेगा तो कर लो, वैसे तो कोई पड़ेगा नहीं, क्योंकि 10 माइनस zero point zero one approximately 10 ही आएगा। नीचे आप इसको, इसको अप्रोक्सीमेटली क्या लिख सकते हो? I G into G divided by I, यानी कि आई जी है 10 की पावर माइनस टू, गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस कितना है यहाँ पे 50 डिवाइडेड बाई I की जगह आप डाल दो यहाँ पे 10, तो कितना आ जाएगा यहाँ से आप देख सकते हो, आई जी मेरा 10 की पावर माइनस टू है, तो यहाँ से कितना आ जाएगा यहाँ पे फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू आ गया ना, यानी कि zero point zero five ohm, ठीक है ना। और शंट रेजिस्टेंस सीरीज में लगाते हैं या पैरेलल में लगाते हैं? पैरेलल में लगाते हैं। शंट रेजिस्टेंस कहाँ लगाते हैं, सीरीज में या पैरेलल में? पैरेलल में। तो कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पे? 0.05 ओम इन पैरेलल, ये शंट रेजिस्टेंस हमें लगा देना चाहिए। नेक्स्ट है वोल्ट मीटर। इसको वोल्ट मीटर में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? गैल्वेनोमीटर को जैसे अभी हमने एमीटर में कन्वर्ट किया है, वैसे ही वोल्ट मीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं? तो वोल्ट मीटर के बारे में हम जानते हैं ये क्या करता है, वोल्टेज मेजर करता है। इसको कैसे लगाते हैं आपको याद है? वोल्ट मीटर को कैसे कनेक्ट करते हैं? Volt meter connected should connect in parallel. इसको कैसे कनेक्ट करते हैं? It should connect, should connect in parallel with appliance. जिस भी अप्लायंस की वोल्टेज मेजर करनी है उसके पैरेलल में इसको लगाना चाहिए। जिस भी अप्लायंस की वोल्टेज मेजर करनी है उसके पैरेलल में लगाना चाहिए। अब वोल्ट मीटर कैसे कंस्ट्रक्ट होगा? वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस कितना होता था याद है? आइडियल वोल्ट मीटर की अगर हम बात करें, आइडियल वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस मैंने आपको पढ़ाया था, ये कितना होना चाहिए? This tends to infinity. तो इसका रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट कितना होना चाहिए? इनफाइनाइट होना चाहिए। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे हम गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करेंगे। मतलब हमारे पास वोल्ट मीटर अगर नहीं है तो हम गैल्वेनोमीटर से वोल्ट मीटर बना सकते हैं। तो अब हम galvanometer to volt meter conversion सीख रहे हैं। पहले हमने गैल्वेनोमीटर को एमीटर बनाया था, अब गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर बनाना है। तो याद है एमीटर बनाते टाइम हमने एक शंटिंग की थी, एक बहुत छोटा सा रेजिस्टेंस गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में लगाया था, याद है? यहाँ पे इसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना है, यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे सीरीज में लगाना है। वहाँ छोटा था, यहाँ पे बड़ा लगाना है, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस इनफाइनाइट बनाना है, इसलिए इसके सीरीज में बड़ा रेजिस्टेंस लगाओ। यानी कि आप एक गैल्वेनोमीटर लो और गैल्वेनोमीटर के सीरीज में आप क्या करोगे, यहाँ पे एक हाई रेजिस्टेंस लगाओगे।
गैल्वेनोमीटर के सीरीज में आप क्या करोगे, एक हाई रेजिस्टेंस लगाओगे, तो ये हमें क्या देगा, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है <coughs> ये हम लोगों को क्या देगा, एक वोल्ट मीटर देगा, यानी कि this is equivalent to a volt meter. ये किसके इक्विवेलेंट है, अगर हम ध्यान से देखेंगे ये किसके इक्विवेलेंट है, this is equivalent to a volt meter. बात समझ में आ रही है अच्छी तरीके से? A galvanometer with a high resistance, यहाँ पे जो हाई रेजिस्टेंस है, आर क्या है, हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज। इस आर को हम क्या बोल रहे हैं, एक हाई रेजिस्टेंस है इन सीरीज, ठीक है ना। यहाँ पे शंटिंग नहीं कर रहे, यहाँ हाई रेजिस्टेंस लगा रहे हैं। ये वोल्ट मीटर है, और वोल्ट मीटर को कैसे लगाते हैं, पैरेलल में। यानी कि अगर हमारे पास कोई अप्लायंस है, यानी कि मान लो मेरे पास कोई अप्लायंस है या फिर कुछ भी लगा हुआ है, ये मेरा कोई अप्लायंस है, ठीक है ना, इस तरीके से मेरा कोई, कोई भी अप्लायंस है जिसका कुछ भी रेजिस्टेंस हो सकता है, मान लो इसका रेजिस्टेंस are note है, तो हम क्या करेंगे, इसके पैरेलल में लगाएँगे। क्या लगाएँगे इसके पैरेलल में, वोल्ट मीटर, यानी कि ये पूरा सेटअप, मतलब एक गैल्वेनोमीटर जिसका रेजिस्टेंस जी होगा और इसके साथ एक हाई रेजिस्टेंस, और इस तरीके से इसको क्या कर देंगे, इसके पैरेलल में लगा देंगे। तो ये मेरा पूरा वोल्ट मीटर की तरह काम करेगा, ठीक है ना, ये मेरा वोल्ट मीटर की तरह काम करेगा। यहाँ पे क्या होगा, अगर हम ध्यान से देखें, मान लो टोटल करंट यहाँ आ रहा है आई, ठीक है ना, टोटल करंट यहाँ पे आ रहा है आई, तो कुछ करंट नीचे जाएगा। हम चाहते हैं जब यहाँ पे मैक्सिमम वोल्टेज आ जाए, मतलब जब यहाँ पे कुछ करंट आ जाए, लेटेस्ट से यहाँ पे करंट कितना आ जाए, आई माइनस आई जी, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे जो मेरी वोल्टेज होगी, अप्लायंस पे जो वोल्टेज होगी वो कितनी हो जाएगी, ऊपर वाली वोल्टेज को मैं we not बोल देता हूँ, वो हो जाएगी R naught into I minus I G. ये किसके इक्वल होनी चाहिए, अगर हम ध्यान से देखें, जो टोटल वोल्टेज नीचे आ रही है। अब आप देख सकते हो नीचे करंट कितना जा रहा होगा, आई जी जा रहा होगा, ठीक है ना, नीचे कितना करंट जा रहा होगा, आई जी, यानी कि फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट। जब इस पे मैक्सिमम वोल्टेज हो तो मैं चाहता हूँ इस पे फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट आए। ये इसकी मैक्सिमम वोल्टेज हो गई जो हम मेजर करना चाहते हैं, इसी को हम मान के चलते हैं ये मेरी मैक्सिमम वोल्टेज है, this is my maximum voltage. आप we not मान के चल रहे हो, आपको रेंज देगा एग्जाम में कि जीरो से लेके ट्वेंटी वोल्ट तक का वोल्ट मीटर बनाना है, तो twenty volt is a maximum voltage. उस टाइम मैं चाहता हूं गैल्वेनोमीटर से जो करंट जाए वो भी मैक्सिमम जाए। ये बिल्कुल वैसा ही है भाई, इस टाइम पे हम इसको वोल्ट मीटर बनाना चाहते हैं। मैं चाहता हूं जब इस रेजिस्टेंस पे मैक्सिमम वोल्टेज हो तो galvanometer full scale deflection current दे, है ना। हम चाहते हैं यहाँ पे गैल्वेनोमीटर हमें क्या दे, फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट दे। तो हम चाहते हैं यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें, हम चाहते हैं कि यहाँ गैल्वेनोमीटर पे हमें फुल स्केल डिफ्लेक्शन मिले यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो करंट आएगा वो कितना आना चाहिए, यहाँ पे आईजी आना चाहिए। यहाँ पे जो करंट आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, आईजी आना चाहिए। ये रेजिस्टेंस कितना मान लिया मैंने, आर, ठीक है। तो आप देख सकते हो we not किसके बराबर हो जाएगा, इस पे वोल्टेज कितनी हो जाएगी, आईजी इंटू जी, प्लस इस पे वोल्टेज कितनी हो जाएगी, आईजी इंटू are, ठीक है ना। यहां से आप आर निकाल सकते हो क्योंकि आपको यहां से क्या मिल जाएगा, आप लिख सकते हो we not को आई जी और यहाँ पे लिख सकते हो जी प्लस are, तो V naught by I G और यहाँ से आ जाएगा जी प्लस are, तो यहाँ से आर की वैल्यू आ जाएगी V naught by I G, R की वैल्यू आ जाएगी V naught by I G minus G, ये वैल्यू आ जाएगी मेरी आर की। हाई रेजिस्टेंस यहाँ से आप कैलकुलेट कर सकते हो कि वो कैलकुलेशन से आराम से आपको हाई रेजिस्टेंस मिल जाएगा। ऑब्वियसली जो वोल्टेज ऊपर टोटल है वो we not है, आप इसको R naught I minus I G लिख सकते हो, बट क्वेश्चन में are not ज्यादातर दिया नहीं जाता, are not की वैल्यू हमें दी नहीं जाती, हमें तो बस मैक्सिमम वोल्टेज क्वेश्चन में बता देता है, तो हम इसको we not डाल देते हैं। यही we not in दोनों पे वोल्टेज का एडिशन के इक्वल होगा। गैल्वेनोमीटर पे वोल्टेज आएगी कितनी, आई जी इंटू जी, इस पे कितनी आएगी आई जी इंटू are, इस पे I G into G into I G into, इस पे आई जी इंटू are, दोनों को ऐड कर दो तो टोटल वोल्टेज we not के इक्वल, और यहाँ से आप we not by I जी को जी प्लस are लिख सकते हो, आर आ जाएगा V naught by G minus G. इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। ये बन गया हमारा वोल्ट मीटर, ठीक है। ये क्या बन गया अगर हम ध्यान से देखेंगे, वोल्ट मीटर। सो आप देख सकते हो यहाँ पे क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को एक बार देखें जरा। यहाँ पे कह रहा है galvanometer of 50 ohm resistance has 25 division. Again galvanometer है, यहाँ पे जी कितना है 50 ओम का है, कितने डिवीजन है 25। करंट अगेन दिया जा रहा है, कितना दिया जा रहा है यहाँ पे 4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर एम्पियर, और वो वन वोल्ट वन, अ, डिवीजन का डिफ्लेक्शन दिखा रहा है। यानी कि पहले आप यहाँ से भी आईजी निकाल सकते हो पिछले क्वेश्चन की तरह, भाई एक डिवीजन में कितना करंट चाहिए, इतना चाहिए, ये वन डिवीजन के लिए चाहिए, तो 25 डिवीजन के लिए कितना हो जाएगा, 25 इंटू फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर, यानी कि 100 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, यानी कि 10 की पावर माइनस टू एम्पियर। तो आप देख सकते हो ये मेरा फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट हो गया, ये हमें गैल्वेनोमीटर का फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट मिल गया। और वो कह रहा है कन्वर्ट करना है गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में, गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करना है किसमें बोलो, वोल्ट मीटर में, जिसकी रेंज 25 वोल्ट हो। तो यानी कि अब अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पे we not की वैल्यू हमें कितनी मिल गई, 25 वोल्ट, और हमें पता है we not किसके इक्वल होगा, हमने देखा था कि किसके इक्वल होगा, R G R plus R I G G plus R के इक्वल, यानी कि we not twenty five आ गया और आई जी हमें पता चल गया कितना है 10 की पावर माइनस टू, जी कितना है हमारे पास 50 और आर हमें निकालना है, तो सिंपली यहाँ से निकाल सकते हैं, हमें आर प्लस जी किसके इक्वल मिलेगा, यहाँ से 2500 के इक्वल हो जाएगा, तो यहाँ से हमारा आर कितना आ जाएगा 2500 माइनस फिफ्टी, यानी कि आर कितना हो जाएगा 2450 ओम। आर कितना हो जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे 2450 ओम, ये मेरे आर की वैल्यू आ जाएगी।
क्लियर है? समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से? और कैसे लगाएँगे इसको, सीरीज में या पैरेलल में? यहाँ गैल्वेनोमीटर के साथ हाई रेजिस्टेंस के बारे में पूछ रहा है। हाई रेजिस्टेंस गैल्वेनोमीटर के साथ कैसे लगाएँगे, सीरीज में या पैरेलल में? आपका वोल्ट मीटर नहीं पूछा जा रहा कि वोल्ट मीटर कहाँ लगा रहे हैं, सीरीज या पैरेलल में। वोल्ट मीटर की बात करें उसको तो डेफिनेटली पैरेलल में लगाते हैं। क्वेश्चन ये पूछ रहा है हाई रेजिस्टेंस आप गैल्वेनोमीटर के साथ कैसे लगाओगे, वो तो सीरीज में ही लगाओगे ना, यानी कि 2450 इन सीरीज, ठीक है ना, 2450 इन सीरीज, इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ तक ही रखते हैं आज के दिन का डिस्कशन, बाकी का डिस्कशन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो मैं पावर आज स्टार्ट नहीं कर रहा, so will discuss power in next lecture. Plus हम थोड़े से और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे एमीटर और वोल्ट मीटर से रिलेटेड। अभी के लिए आप लोगों को क्या करना है, अभी के लिए आप लोगों का जो काम होगा वो होगा एक बार रिवाइज करना, रिवीजन करके रखना। यानी कि आप लोग अभी सॉल्व कर सकते हैं, होमवर्क में डीपीपी सॉल्व करके रखें, और क्या करके रखो, आप लोगों के पास जो मॉड्यूल है उसकी एक्सरसाइज नंबर 1 देख सकते हो। तो मॉड्यूल की एक्सरसाइज नंबर 1 को आप देख सकते हो, डीपीपी को सॉल्व कर सकते हो। सो आज के सेशन में जो भी चीजें पढ़ाई गई है बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के सेशन में हम लोगों ने काफी सारे क्वेश्चंस किए हैं, काफी न्यूमेरिकल किए हैं, डिफरेंट तरीके की शॉर्ट की प्रॉब्लम्स मैंने आपको करा दी हैं, या सर्किट से रिलेटेड क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे थे। फिर हम लोगों ने क्या देखा था, थ्री डी क्यूब सर्किट जो मैंने आपको याद करना सिखाया ई एफ बी वाले तरीके से। फिर हम लोगों ने व्हीटस्टोन ब्रिज देखा, इसकी बैलेंस कंडीशन देखी, क्वेश्चंस करे इस पे। फिर हम लोगों ने एक्सटेंशन ऑफ व्हीटस्टोन ब्रिज देखा आज के इस सेशन में, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों डायरेक्शन में कैसे हो सकता है। फिर एक ये क्वेश्चन किया था, वायर से अगर कभी करंट पूछ ले कितना जाएगा तो हमें कैसे सॉल्व करना है। मीटर ब्रिज के बारे में फिर हम लोगों ने डिस्कशन किया, ठीक है ना। सो आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है बेटा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फिर से मुलाकात करेंगे, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। गैल्वेनोमीटर, एमीटर जो अभी हम लोगों ने पढ़ा है कन्वर्जन, यहीं से डिस्कशन की शुरुआत होगी। तब तक के लिए टेक केयर, अलविदा, see you soon, bye everyone, take care.